यो क्या स्टे हैं सब लोग जल्दी से बताएं एक बार चेक करके क्या मैं लाइब आ चुका हूँ क्या आप लोग मुझे सुन पा रहे हैं आडियो वीडियो is it clear to you जल्दी से चेक करके मुझे confirm करें सभी लोग I guess I am live now yes so many people are waiting yes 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 we are perfect एक बार आडियो चेक कर लेते है आ रहे है आडियो वीडियो is it yes yes everything is perfect yes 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 so very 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 good evening सभी का बहुत-बहुत स्वागत है इस दिन का बहुत बेसबरी से इंतजार था काफे दिन से हम आप लोगों को बता रहे थे कि we are going to start from first of September और यह बात बिल्कुल सही है दोस्त कि कुछ ऐसी situations बनी जिसकी वज़े से हम कुछ दिन लेट हुए है batch को शुरू करने में लेकिन चिंता बिल्कुल मत करना यार ठीक है एकदम best quality content आपको मिलेगा आपको बस हमारे साथ बने रहना है और सब कुछ बनिया होगा तो finally देखो यहां तक हम पहुँच गए न क्योंकि कुछ दिनों पहले तो इसकी भी certainty नहीं थी कहां पढ़ाएंगे कैसे पढ़ाएंगे क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे आप लोगों का क्या होगा लेकिन दीरे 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 सब कुछ आप लोगों ने हम पर विश्वास किया और मैं आपको बता रहा हूँ कि यह विश्वास का आपको पूरा वर्थ मिलेगा चिंता मत करना तो कौस्टिंग का यह है पहला लेक्चर और मेरा नाम है प्रणव तो एक बार में देख लेता हूँ सब कुछ ओके रिपोर्ट चल रहा है भाई अभी हम लोग सिर्फ टॉपिक की बात करेंगे सिर्फ क्लासिस की बात करेंगे और अब हमारा मिशन है मेट 24 इंटरमीडिट जो हुआ जो सारी चीज़े हुई जिसकी वज़े से निगेटिवि जल्दी कंफर्म करके बताओ यस सर अब हम पूरे तन मन धन के साथ लग गए हैं इस सीए इंटरमीडिट मेट टॉजन टॉजन टॉटिफ की तैयारी में यस एवरिवन बिलकुल दिल से बिलकुल दिल से लगए हैं तो शुरू करूं इंट्रोड़क्शन के साथ चलिए दिल से ले तो फांडिशन लवल में आपको बढ़ाता हूं मैं आपको पढ़ाता हूं मैं अचलार स्टेट्स जो की न्यू सिलिबस में हो जाएगा quantitative aptitude और intermediate level में मैं आपको पढ़ाता हूं cost and management accounting which is paper no.4 of CA intermediate. यस, very good, very good, good evening, good evening, sabhi लोग आते जाहिए. so this is Vishwa's batch costing lecture number 1 मैं आप सभी को बता दू हमारी batch यहाँ से शुरू हो रही है and this is not just a YouTube video this is actually the first lecture of the batch और जो हम app में जब shift करेंगे 11th day से 11th of September से after first 10 lectures तो यहीं से continuation आएगा मतलब ऐसा नहीं वो फिर से चालू होगा it is nothing like that ठीक है तो बिलकुल real batch है जो लोग paid है वो भी यहीं देख रहे हैं अभी और जो लोग अभी quality check करना है वो भी यहीं देख रहे हैं ठीक है जी चल तो पहले 10 lectures पहले 10 दिन पूरे के पूरे free है YouTube में आप बिलकुल चिंता मत करिए ठीक है चल यह तो introduction to the subject cost and management accounting paper 4 and basics of costing मैं आज शुरू कर दूँगा यह आपकी विश्वास batch है विश्वास batch की पूरी details आपको इस image में दिखरी है मैं अभी आपका और मेरा भी समय इसमें जाया नहीं करूँगा पूरा बताने में क्योंकि हम separate video बना कर आपको पूरी details batch की बता चुके हैं लेकिन फिर भी अगर कोई भी inquiry हो फिर भी कोई भी doubt हो अगर आपको तो भाई साब इस video के description में google form की link है उसमें सिर्फ अपना नाम नमबर भर देना आपको एक callback आ जाएगा sir हम खुद call करना चाहते हैं आपर calling numbers डाले हुए है आप directly call भी कर सकते हैं कोई problem की बात नहीं है ठीक है जी by any mode you can get your query solved so time table आपके सामने बता देता हूँ in the morning 9 a.m. to 11.30 a.m. तेज़स सर ने आज accounts पढ़ा है I hope आप लोगों को बहुत मजाया होगा and then we have the class of law so 11.45 to 145 law पढ़ाएंगे दीपी का मैडम and इंद्रे सर simultaneously same time पे दोनों classes होती है then taxation आता है 2.45 p.m. after the lunch break 2.45 से 5.15 तक taxation होगा जो विवेक गाबसर पढ़ाएंगे and मैं और मोनीश सर इसी time पर आएंगे 5.30 टू 7.30 जिसमें Monday, Wednesday और Friday आऊंगा मैं दो घंटे के लिए और Tuesday, Thursday और Saturday आएंगे MV Sir आपके लिए कौन सा subject लेके FMSM ठीक है जी 1st of September से हमने ये शुरुआत कर दिये तो सुनिएगा मेरी बात को बहुत ध्यान से वैसे तो जो भी बच्चे batch में अन्रोल करेंगे उनको hard copy notes मिलेंगे लेकिन इतनी जल्दी में तो सब कुछ अभी हो नहीं पाएगा और हमको हमारी पढ़ाई तो disrupt करनी नहीं और शुरुआत करनी है तो जो भी मेरी hard copy है actually उसका जो first chapter है basics का उसके notes मैंने already डाल दी है जिसका PDF सबके लिए freely available है तो आप लोग एक बर live chat में जाके check करके मुझे बताओ भाई क्या आप लोग उस notes को access कर पा रहे हैं और कैसे लग रहे हैं आपको वो notes एक बर जल्दी से check करना क्योंकि उसी का आज हम लोग use करने वाले हैं ठीक है जी जो बच्छे इस वीडियो को recorded देखेंगे उनको बता दू भाई कि comment box के अंदर भी आपका description box के अंदर भी हमने वो link डाल भी है so that live chat अगर बाद में चला भी जाता है तो आप वहां से भी इसको download कर सकते हैं ठीक है जी चलिए तो मैं हूँ तयार उम्मीद करता हूँ आप लोग भी हैं तयार are you guys ready जल्दी से एक बार बताईए मुझे live chat के अंदर if you guys are ready with the victory sign yes so we are ready with full high josh और बिलकुल तयार है audio video सब सही आ रहा है sir नई जर्नी शुरू करने जा रहे है मैं भी और आप भी और जब भी मैं कोई नई जर्नी शुरू करता हूँ एक चीज कभी मत बूलना अगर आज तुम यहाँ होना तो सबसे बड़ा credit जाता है तुमारे parents को मैं तो मेरे inspiration मेरे parents को मानता हूँ तो बिना उनकी blessing लिए मैं आगे बिलकुल नहीं बढ़ूँगा So thank you so much parents जिनकी वज़े से मैं यहाँ पर आज हूँ जिनकी वज़े से मैं इतना काबिल बना कि मैं आप तक knowledge को deliver कर सकूँ ठीक है जी And you guys are also privileged कि आपको आपके parents ने इतना पढ़ाया कि आप इतना prestigious course शुरू करने के लिए और उसमें भी अब intermediate level पर आचुके हो So you should be very thankful to your parents Right? Yes sir, बिलकुल And Some of the things are not in our control Which is given by the nature So the skill जहाँ पर, तुम भी बुक से पढ़ते हो, मैं भी बुक से पढ़ता हूं लेकिन बुक से पढ़के समझ के उसको ऐसे तरीके से आपको बताना है कि वही सेम चीज आपको ज़्यादा जल्दी समझ में आए यही टीचर का में काम है और यह, मैं बिलकुल ऐसा नहीं बोलूँगा कि यह मेरी skill है या फिर यह मुझे ही आता है, यह मुझे God gift मिला है, इसलिए मैं काम कर पा रहा हूं So I am just a medium I am just a medium to deliver to you Right, and really Before going forward I cannot, it is very less to say that I am proud to be an Indian, तो भारत माता की जय चली शुरू करते हैं इस session को सबसे पहले मैं आप लोगों को न टाइम लाइन बता देखा हूं आज है पहला September 1st of September आज हम regular batch शुरू कर रहे हैं MWF और यह batch में आप सभी को बता दूं, चलने वाली 31st of January तक Sir, इतना बड़ा batch बापरे September, October, November, December, January 5 महिने, फिर दूसरे subject कब पढ़ेंगे अरे आपने planning नहीं देखी क्या batch की Planning जरूर देख लेना भाई हम आपको 5 महिने में 5 subject करवाएंगे और FAB में सिर्फ आपको एक subject करना पड़ेगा audit तो 31st of January तक आपका majority both group हो चुका होगा उसके बाद full-on revision करना आपको तो भाई, अगर हफते में 3 दिन class हो रही हैं तो session थोड़े लंबे जाएंगे duration थोड़ा लंबा जाएगा लेकिन this is the very effective strategy if you are targeting both group 31st of January के बाद जब 1 FAB से लेके 29th of FAB तक आप खाली रहोगे तो आप revision शुरू कर सकते हो तो मैं आपको बता दू regular batch में मेरा objective रहेगा कि आपको पूरी conceptual clarity दे दू ICI का study मतल पूरा फ्री डालेंगे बाई हम लोग और selected PYQs and RTP भी जो conceptual understanding के लिए जरूरी है वो हम करेंगे हर एक chapter के बाद हम करेंगे chapter wise test और अब तो costing के अंदर आ चुका है MCQ, yes तो क्योंकि costing में MCQ आ चुका है तो MCQs भी करना है हम लोगों को अब आपको लग रहा होगा कि sir मतलब आप 31st of January तक हमको support दोगे the answer is no survive क्योंकि support होता है till the day of exam जब तक हम आपको center तक पहुचा नहीं देते हैं support तो तब तक बरकरार रहेगा I hope आप मेंसे बहुत सारे लोगों को पता होगा या foundation में भी आपनी चीज़ experience करी होगी कि अगर हम बच्चों की responsibility लेते हैं तो जब तक आपको हम center तक ना पहुचा थे तब तक full on support करते हैं by way of this virtual mode तो dedicated revisions and mock papers आपको करने है revision आपको बिलकुल self करना चीए लेकिन कई बार बच्चों को problem होती है self revision करने में तो वहाँ आपके support के लिए हम revisionary series भी लाएंगे जिसकी मदद से आप जल्दी revise कर सको exam जब कुछ दिन बाकी होंगे तो marathon series भी लाएंगे और जब exam के 1.5 days बाकी होंगे तब तो आपको एक best effective support मिलना है जो I think बहुत ही बड़ा turning point prove हो सकता है because last 1.5 days अगर अच्छे से manage हो जाते हैं न, moral भी बहुत high होता है बहुत सारे attempts हो चुके है आपने देखा होगा भारत में exam से एक दिन पहले जो marathon revision होता है उसमें सबसे बड़ा number हमारी class में बैठा हुआ था in the previous attempt 1400 people were like and so many have like watched it later तो करीब भाई 3000 के उपर तो likes थे and the video was around 40-50 के views in just 1.5 days तो मैं यह नहीं बोलूँगा कि भाई सिर्फ number ही सब कुछ होता है लेकिन number ऐसे ही नहीं आता है it's all about the word of mouth जहांपर एक student को जब कोई चीज अच्छी लगती तो वो दूसरे को बताता है ऐसे ही लोगों को बता चलता है ठीक है जी? I hope you are getting it मैं क्या कह रहा हूँ अपना शुरू करने से पहले यार मैंने मेरे बारे में बहुत बता दिया मैं क्या पढ़ाता हूँ ये भी बता दिया मैंने मेरा जो है introduction जो आप लोगों को रटा हुआ जो बच्चे हम से foundation में पढ़े है वो भी बता दिया है दिल से रे भी कर दिया है अब बारी आपकी भाई तो मैं जानना चाता हूँ आपका full name क्या है आपका city state क्या है foundation में क्या marks दे अगर direct entry से है तो direct entry लिख दो एक अपनी hobby बता दो और ये पूरा एक इस format में लिखो in the live chat तो जैसे मैंने लिखा न प्रणाव पोपट मैं हूँ डिंडोरी MP से मेरे 332 marks आए foundation में और singing और musical instrument मुझे play करना पसंद है मैं भी तो जानू भाई कि हमारे साथ जो बच्चे जुड़े है भारत के किस-किस पोने से जुड़े है और उनको क्या-क्या शौक है और foundation में भाई क्या धमाल मचा किया है let's see comment जलू करो मैं वेट कर रहा हूँ तुम लगों के comments का तो एक बार नाम भी पढ़ लेता हूँ मुसकान है, साहिल है, मंजीत है, निकिल है सत्यम है yes कोई बात नहीं सत्यम वो सब चीजे सौट आउट हो गई है अब आप ऐसा नहीं बोल सकते कुछ ऐसी परिस्तिती आती है जो सबकी control में नहीं होती लेकिन उसमें भी जो best possible solution होता वो हमने find out कर लिया है आप लोगों के लिए, right तो देखो भाई, जैसे ओमतिवारी ने proper लिखा हुआ ओमतिवारी फ्रम दिली and 213 मांक्स, लिस्निंग, म्यूजिक, अभिनव, अनन, फ्रम बिहार, 246 क्रिकेट, क्या बात है तो फनद्दा जी, थैंक यू सो मच सचिन जी, सब्तीश, कुमार, चैन्ने, वा, क्या बात है 280, exercise and reading books, 230, साक्षी, क्या बात है नमन, दिसंबर नमन जी आप चिंता मत करो भाई, दिसंबर वालों की भी रिविजिन्स आएंगे नमंबर 23, intermediate वालों की भी रिविजिन्स आएंगे कोई भी support खतम नहीं होने वाला पर अभी अगर आप May 24, intermediate की बच्चे नहीं है ना आप में से कोई तो आप लोग थोड़ा रुख जाईए, आपके लिए separate videos बनेंगे अभी May 24 वालों को अच्छे से पढ़ने दीजिए ठीक है जी, चलो, दीपर्थ, मधू, नीलम, क्या बात है भाई, क्या बात है तो भारत के विभिन विभिन कोनों से, दक्षन भारत, उत्तर भारत, पस्चिम भारत, पूरव भारत सभी जगे से लोग जुड़े हुएं, बहुत अच्छा लग रहा देखके अल शुट फील दिस इस दा नेशनल लेवल क्लास, ब्रो, राइट, तो डिफरेंट पार्ट्स अफ इंडिया से लोग जुड़े हुएं, और हम पर बरोसा किया, थैंकिए सब्जेट के बारे में अब मैं आपसे बात करूँगा और बहुत ही जल्दी इस डिसकेशन को क्विकली बताने के बाद मैं टॉपिक चालू करने वाला हूँ, लेकिन मैं जो अभी बता रहा हूँ, वो सुनना बहुत जरूरी है, तो क्या आप लोग फुल्ली अटेंटिव हो, फ्लीज एक बार, ओ भाई, यहां पर, विवेक सर करते न, ओ ओ ओ भाई, तुमसे बोल रहा हूँ, सुनो, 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 इधर, मज़ा आया वगा विवेक सर से पढ़के आज, राइट, चलो, यह तो मैंने भी उनसे सीखा, यह बढ़िया तरीक अटेंशन, ग्राप करने का, ओ ओ भाई, भाई, तुमसे क्या रहा हूँ, सुनो, सुनो, यहां सुनो, अब मैं तुमसे कॉस्ट and management accounting subject के कुछ features के बारे में बात करने वाला हूँ, त्यान से सुनो, क्या है वो features, सबसे पहली बात तो सर, this is a practical subject, और बिलकुल real life से connected है, आज सारे real life के examples लूँगा, आज और आने वाले दिनों में, कि बस दिल garden garden हो जाएगा, परामानंद की प्राप्ती हो जाएगी तुमको, yes, 100 marks का paper है सर, पूरा-पूरा 100 number का, पहले 100% descriptive हुआ करता था, subjective हुआ करता था, लेकिन अब 70% subjective है और 30% MCQ हो गया है, अब 30% MCQ हुआ है, त हम पूरी तरीके से करेंगे, बड़ इवेंचुली धीरे-धीरे हम लोगों को और clarity आएगी, कि MCQ कैसे-कैसे बन सकते हैं, ठीक है, लेकिन हमें तो हमारा conceptual focus रखना है, तो MCQ भी बन जाए, तो कोई problem नहीं है, अच्छा, अब अगर रही बात की questions कैसे आते हैं paper में, तो सर, बेशक, numericals तो जान है भाई costing की, तो numericals question आते हैं, 10-10 number के, 6 number के, 5 number के, बहुत बड़े नहीं आते हैं, 20 number, 25 number, अभी तक तो old, जो existing scheme थी, उसमें नहीं आते हैं, new scheme में कुछ कह नहीं सकते हैं, theory, theory थोड़ी बहुत आती है, अब मुझे लगता है कि MCQ के आने के बाद, I'm not sure क theory का बेटे, शायद कम हो जाए, या फिर theory को ही MCQ में पूछ लिया जाए, ऐसा भी हो सकता है, वो तो जब पहला mock test paper आएगा, तब pattern सबको पता चलेगा, अच्छा, एक important चीज सर, working notes, यहाँ पर आपको answer लाना नहीं है, जैसे maths में हम जब पढ़ते हैं, तो answer आ गया, बात ख how you reach there, तो working notes are also the part of solutions और उसके भी number मिलते हैं, step marking भी subject में adopt होती है, अच्छा, format थोड़े rigid है, क्या बात कर लो, बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं, मैंने not लिखा हुआ है, जैसे जब आप financial accounting पढ़ते हो, main accounting, उसमें बहुत सारी जगे पढ़ कुछ चीज हो को लेके नियम कानून है कि भाई, ऐसा ही format बनेगा, ऐसा ही schedule बनेगा, लेकिन मैं आपको बता दू, costing में ऐसा कुछ भी नहीं है, costing में न, हर चीज के पीछे एक requirement है, जो हमको sort out करनी है, एक problem दिया है, solution चाहिए, अब तरीके कुछ भी हो सकते हैं, format कुछ भी हो सकता है, एक हो सकता ह मैं जो table बना रहा हूं, मैंने column 1 और column 2 में जो चीज लिए, तुमने row 1 और row 2 में वो चीज लिए, तो भाई, हम सब को पहुँचना एक जगे पर है, मन्जिल से हमें, लेकिन तरीके अलग-अलग हो सकने, costing में अच्छी चीज है, that is the flexibility of costing, but at the same time, क्योंकि format rigid नहीं है, तो को बच्चों को ऐसा लगता रहे, सर हमको तो समझी नहीं आता कहां से शुरू करें, so it requires a lot of practice, जो हम obviously करेंगे, doubting उसकी उपर, ठीक है जी, चलिए, perfect, ये था paper का पुराना pattern, पुराना pattern वैसा ही था जैसा आपना accounts देके आयो foundation में, कि question number 1, 20 number का compulsory है, question 2, 3, 4, 5, 6 में से आपको कोई 4 question करने, optional, और उसमें से भी 6 question theory वाला होता है, इस तरीके से पहले old pattern हुआ करता था, लेकिन ये तब होता था, जब there was no MCQ, अब क्योंकि costing में MCQ आ गया है, तो ये pattern बदलेगा, तो मैं अभी आपको कुछ commitment नहीं दे सकता कि pattern क्या आएगा, इसलिए मैंने अभी आपको जब previous pattern बता दिया, नया pattern जब भी release होता है, जहां से भी हमको idea लगता भाई, आपके सामने ज़रूर प्रस्तुत करेंगे, उसमें कोई डिक्कत की बात नहीं, मैंने बोला, अभी मैं तुमको एक pattern बता दू, तुमें एक idea लगे कि देखो, कैसे पहले वाले question में 5-5 number के 4 numerical है बाकियों के questions में 10-10 number के 2-2 numerical हैं, और आखरी में theory के 5-5 number के questions हैं, तो more or less जो तुमारा numerical का portion है वो इसी तरीके से रहेगा, 10 number का, 5 का, या 6 और 4 का, इस तरीके से होता भाई, ठीक है जी, perfect है, no problem, अब मैं बात कर देता हूँ कि भाई, तुम मुझसे क्यों पढ़ना चाहते ह या फिर sir, उल्टा सवाल करते हैं, sir, हम आपसे क्यों पढ़ना, चलो भाई, मैं बता देता हूँ मेरे बारे में कि मेरा approach क्या है, अगर तुमको set होता है, तुमारी wavelength match करती है, तुमारी tuning जमती है, तो तुम बिलकुल पढ़ोगे पूरा का, है ना कोई दिक्कत की बात तो ह बाई, चीजें हो तो already proven है, उसमें मुझे कुछ बताने की जरूत हैं, तो सबसे पहली बात में कर देता हूँ, दोस्त, conceptual clarity के बारे, yes sir, conceptual clarity, this is the prime focus of our regular batch, हो सकता है दोस्त, मैं किसी chapter में एकात question ना कर पाऊँ, time की limitation को रखते हुए, लेकिन एक बात की guarantee देता हूँ, जब तक concept घुसेगा नहीं न, ये बंदा आगे बढ़ेगा नहीं, guarantee, ठीक है, दूसरा आता है sir, study material question, that becomes the priority, कई बच्चे बोलते sir, study material क्या मतलब sir, as it is तो उटके आते नहीं question, that is the bare minimum requirement यार, अगर तुम्हें pass होना है, तो conceptual clarity और study material के सारे questions की हुए होने चाहिए, फिर अगर तुम्ह अच्छे number लाना तो extra questions की बात करें, अच्छा है, एक important feature, जो आपको मेरी class में मिलेगा, वो मैं बता देता हूँ, that important feature is the DPQs, sir, ये DPQ क्या होता है, DPQ का full form है daily practice question, आज for example मैंने कोई concept समझाया और उसका एक question करवाया, तो उसके जैसा एक similar question, it can be from any of the source, हो सकता है study mat का कोई द बहुत sincerely करना, इसका reason बताता हूँ, जब आप class में मेरे साथ questions करोगे न, आपको बड़ा मज़ा आएगा, आपको एकदम दिल garden garden हो जाएगा, लेकिन न, जब खुद करोगे, तो थोड़े से pain points पता चलेंगे, और जब वो pain points पता चलेंगे न, तभी तुमारा mind धीरे-धीर इस चीज़ पर development करेगा, और वरना तो क्या, अरे बहुत मज़ा आगया, बहुत मज़ा आगया, आगे बढ़गे न, तो थोड़ा सा self practice लगेगा, मैं बस आपको यह बोलूँगा कि बहुत जदा heavy homework नहीं दूँगा, क्योंकि already schedule बड़ा tight है, पर पहले की batches में भी मैं ऐसा करता था, one question in a day, ठीक है, हो सकता है किसी दिन जैसे आज हम लोग basics पढ़ रहे हैं, basic में तो numerical होता ही नहीं, आज की तो बात ही अलग रहेगी, तो उसमें मैं कोई homework नहीं दूँगा तुमको, लेकिन यह मैं एक regular basis पे बोल रहा हूँ, जब हम material costing चालू कर देंगे, जब हम practical chapters चालू कर देंगे, तब की बात कर रहा हूँ, तब यह routine हमारा बनेगा DPQ वाला, तो DPQ आप लोगों को बहुत sincerely solve करके आना है, और इस बार तो DPQ के questions भी भाई हम आपकी book में ही include रहेंगे, तो आपको यह हमारा refer भी नहीं करना पड़ेगा, ठीक है, फिर आता सर PYQ RTP questions, कई बहुत initial level से ही, PYQ RTP को as a load लेने लगते हैं, मैं आपको एक बात बता दो, जब तक आपको subject की clarity और conceptual understanding नहीं है, जबरदस्ती PYQ RTP का load लेने का मतलब नहीं है, PYQ RTP करना है, the answer is yes, क्या immediately करना होता है, the answer is no, PYQ RTP में से कुछ ऐसे questions होते हैं, जो मुझे लगते हैं, कि मु बच्चों को वो भी करवा देता हूं, उसकी चिंता बिलकुल नहीं है, मतलब it is the part of the batch, लेकिन ये मैं decide करूँगा कि किसका sequence क्या होना ची, because I am the right person, I know, right, कि students के mind में कभ कितना capture हो सकता है, एक और important feature सर्, जो हम हमारे सारे previous batches में बिलकुल strictly follow की है, chapter wise test, अब chapter wise test, मैं generally दो त करता हूं कि paper होगा, test होगा, generally उसको Sunday को रखते हैं, और solutions दो तरीके से provide करता हूं, कभी-कभी अगर मैं available नहीं हूं, या Sunday को मैं travel कर रहा हूं, तो late नहों आपको, तो solutions PDF में provide कर देता हूं, कि खुद आप auto evaluate कर लो, या तो फिर कभी-कभी YouTube में live आके, solution discuss कर लेता हूं, ultimately evaluation त जाते हैं, कहीं जाने के, इसलिए मैं भाई, जबरदस्ती की extra commitment नहीं कर रहा कि, हर बार video solution सही, लेकिन एक बात sure है, test होगा, और बड़ा मजा आएगा तुमको test में, और test एक बहुत important चीज़ है भाई, अगर test बता दिया जाता है, एक हफते पहले से, या 4 दिन पहले से, त और इस बार additional चीज़ जो आएगी सब, MCQ की practice भी करेंगे, जितने possible MCQs मैं सोच सकता हूँ, वो भी बना के आपको दूंगा, फिर आती सर्फ theory की बात, तो theory costing में उतनी जरूरी नहीं है, जितनी maths stats LR में थी, लेकिन पढ़ना तो होता है, अब भाई, जब तुम concepts पढ़ोग और अब मैं आपको सीधी बात बता दू भाई, theory Q&A is not the part of our regular class, क्योंकि भाई, हमारा main focus होता है numerical में और concepts में, तो theory के Q&A के अलग से series आती ही YouTube में, जिसमें करीबन 8-10 lectures के बीच में, जितने भी पूरे syllabus के theory questions हैं, Q&A format में आपको पढ़ा देता हूँ, ठीक है, तो ऐसा भी ह practice के लिए, अब self revision में तो वो तो सर्फ करना है, फिर उसमें आप क्या कर दोगे, महाँ पर मैं one shot revisions बनाऊंगा, so that अगर आप कहीं attack रहो, तो one shot revision में काई, particularly वो topic देखा, बंद की वापस से अपना self चालू कर दी, मतलब अगर तुमारी self study में कहीं break आ रहा है, उससे support ले सक तो dependent नहीं होना है उसकी उपर, पहली बता दे रहा हूँ, अगला, mock test paper, अगर हमें अच्छे number लाने है, अगर हमें mission accomplished करना है, 80 plus का, तो mock test paper के questions नहीं करने, actually 3 घंटे का mock paper देना है, तो मेरे असाब से कम से कम 2 mock paper सभी बच्चों को देने चाहिए before the exams, और हम जिस हिसाब से batch क plan किये हैं, आप सभी को वो समय मिलेगा, बिलकुल मिलेगा, let's come to effective use of 1.5 days, इसके बारे में मुझे कोई बोलने की जरूत नहीं है, यूट्यूब में जाके मेरा नाम सर्च करके देख सकते हो, full support हमने पिछले कई attempt से बच्चों को दिया, बहुत उससे effective results भी निकल कर आएं है ठीक है सर, तो ये था हमारे पास study approach के बारे में, अब भाई, ओ भाई तुमसे बात कर रहा हूँ, मैंने मेरी तो बता दी, मैंने subject की तो बता दी, तुमसे भी कुछ expect करता हूँ, क्योंकि ये ऐसा goal है, जो common goal है, तो मैं अकेला मैनत करूँगा, तो काम नहीं चलेगा दोस्त तुमें भी मैनत करना पड़ेगा, कितने लोग मैनत करने को ready हो, कितने लोग पहले से mindset बना चुके हो कि सर, हमें एक बार में ही निकालना है, there is no option of second attempt, एक बार में ही निकालना है, एक बार पढ़ेंगे, शिदत से पढ़ेंगे, जी जान लगा देंगे, सर ये बार-बार व दूसरी बात, कई बार over and through हो जाते हैं बच्चे, उनको लगता बहुत ज़्यादा समझ में आ रहा है, अरे मेरे भाई, तु बिल्कुल doubt पूछ भाई, तु silly से silly doubt पूछ, मैं तो repeat करना तो मेरा फिदरत है बाई, मैं तो infect बदनाम जी है, या प्रणावसर बहुत slow पढ़ा But reason क्या है, क्योंकि सबको साथ लेकर चलना है, तो I will repeat the things, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि irrelevant doubts पूछे जा रहे हैं, जब तक मैं किसी चीज़ को complete ना कर दू मेरी तरफ से, और फिर मैं ना बोलू कि हाँ, बताओ बेटा, अब तुम्हें समझ में आया की नहीं, तब तक पूरी batch का doubt, पूरी batch का जो है, महोल खराब होता है, अच्छा, sticky notes extensively to remember the stories and examples, अच्छा भई, मैं एक बात बता दू, मैं ऐसा अव्यक्ति हूँ यार, concept को समझाने के लिए मैं कोई structure, manner में पहले से decide करके नहीं आता कि यही example रहेगा, यही बंदा रहेगा, उसमें यही इसके स concepts लिखे हैं, उसमें सारी summaries बनी हुई है, सब कुछ है, questions है, practical problems है, उनके answers है, लेकिन, जो मैं stories और examples दूँगा, वो आपके mind में बैठते हैं, तो आप सभी से request है कि जो hard copy की book आपको मिलेगी न, please, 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 सभी लोग उसमें sticky notes से examples, etc. लिखते जाना, क्योंकि यह हर बार change होते हर बैच का अपना style होता है, तो sticky notes अगर नहीं खरीदें, तो please खरीद लेना, क्योंकि बाद में जब तुम revise करोगे, sticky notes में लिखी हुई चीज तुमें बहुत काम आनी है, highlighter भी लेना, बहुत फायदा होगा, दूसरा एक promise आप लोग उसे चाहिए, इस चीज को लेके सिब RC हो जाते हैं बच्चे, और intermediate में अगर थोड़े से भी तुम RC होए ने घड़वड हो जाएगा, मैंने बोध गूरूप फस्ट अटम निकाला था, लेकिन आसान नहीं था भाई, बिल्कुल आसान नहीं था, मैंने पूरे 9 months, तब तो offline class होती थी और एक साथ बोध गू समझ में आता ना भाई, पूरा moral down हो जाता है, सच बता रहा है, तुमने तो half सी यह देखी होगी, वहाँ पे तो उस चीज को feel करवाया है, सिरीज में, बिल्कुल होता है भाई, तो मतलब देखो medical reason is different thing, but medical reason भी क्यो हो भाई, अपने आपको healthy भी तो रखना है, सुबह time से सो time से सो, थोड़ी से exercise करो, थोड़ा walk करो, खाना पीना proper खाओ, तो भाई, medically भी एकदम perfect रहोगी, और perfect रहोगी, तो attendance भी perfect रहेगी, in case फिर भी कोई emergency आती है, तो try your best की अगली class से पहले उसका backlog कर लो, मतलब, backlog को होने ही मत दो, that is important, right, ठीक है सर, और DPQ जो मैंने तुमको बो अब आता है एक चेतावनी बोल दो, disclaimer बोल दो, जो भी बोल दो, costing एक ऐसा subject है भाई, starting में pain देता है, बिलकुल upfront बोल रहा हूँ आपको, हर batch के experience से बोल रहा हूँ, starting में आपको थोड़ा pain देता है, लेकिन अगर आप मुझ पे, खुद पे, और concept पे ट्रस्ट रखते होना, दीरे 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 आपको प्यार हो जाएगा subject से, और ये हर batch में हुआ है भाई, हर batch में हुआ है, so please, आप बहुत ही जल्दी न subject को judge मत करना, वाकई में ये subject आपकी strength बनने वाला है, बहुत जल्दी judge मत करना, थोड़ा सा समय देना, क्योंकि क्या होता है, new terms आती है, familiarity नहीं center में आ रहा है, accounts are law, तो आप पहले पढ़े हुए हो, ये completely new है, इसलिए थोड़ा सा समय आपको देना पढ़ेगा, और ये मैं हर batch में बोलता हूँ, और मतब एक महीने या फिर 25 दिन बाद, या 1.5 महीने बाद, depends on students, आते है message, sir, पहले 10 दिन में sir, बहुत ऐसा लग रहा था तो अगर आप मेरी expectations पर खरे उतरते हो, तो मेरा वादा है, मेरा वादा है तुमसे, I will make you fall in love with this subject, really, I am going to do that for you, ठीक है, और ये भी बोल रहा हूँ कि मैं ऐसा, बिल्कुल नहीं बोल रहा तुमको कि बहुत ज़्यादा homework दूंगा, बहुत ज़्यादा pressure डाल दूंगा, ऐसा अब करते हैं सर, हम लोग notes और books इनके बारे में बात है, क्योंको लेकिन बहुत confusion होता है बच्चो के दिमाग में, तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, costing की class book आपको मिलने वाली है, सब कैसी रहेगी costing की class book, थोड़ा सा glimpse दिखाऊं आपको, it will be like this, जैसे basics का है, so cost and management accounting, य आप मुझे बताएंगे, कि which is the best mode of presentation, text, table और diagram में से, सबसे best modes of presentation कौन सा होता भाई, anybody, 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 please tell me, which is the best mode of presentation, sir, the best mode of presentation is the tabular presentation, ओम तिवारी ने सबसे पहले बोला, शिवाक ने भी बोल दिया है, जेडी, पियूश, मुसकान, निशा, क्या बात है भाई, और ये बात को लेके, मैं बहुत भाई, emphasis देता हूँ, ये life में बहुत true है ये बात, बिल्कुल true है, study, material का ही content लेके आया हूँ, words को थोड़ा simple बनाया है, लेकिन present किया है tabular form में, tabular form में present करने से वही concept जो बहुत दिखता है ना भाई, तो ये छोटा सा दिखने लगता है, अच्छा एक बात का और promise करता हूँ, जिनको नहीं पता हूँ, उनको बता दू, मेरा पढ़ाने का परोच ऐसा है भाई, कि पहले हम stories और examples के बारे में बात करते हैं, और अंत में अंग्रेजी के बारे में बात करत क्योंकि बाद में पढ़ना भी जरूरी है, इंगलीज भी पढ़ना जरूरी, लिखते भी तो आना ची, ठीक है सर्थ, और tabular form में रखने का reason ही है भाई, कि आप लोगों को जो है, revise करना, आप लोगों का mindset, mind mapping जल्दी हो जाती है, tabular form में रखने से, ठीक है जी, तो अभी मै आपको पहला volume dispatch होगा, क्योंकि दूसरे volume पर काम चल रहा है, तो अभी आपको पहला volume dispatch होगा, है न, और एक और रहेगा PYQ RTP compiler, ये बच्चों को PDF form में दिया जाएगा, क्योंकि इसमें बहुत changes आते रहते हैं, तो इसके अंदर कुछ additional questions होगी, और important चीज होगी, वोगी summary, summary मतलब सर, मैं क्या करता हूँ बाई, जो हमारे old students आप उनसे भी पूछ सकते हैं, मैं एक particular chapter में, आज तक जो भी questions PYQ और RTP में आये हैं, उनकी summary बना देता हूँ, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ कि हर question में कितने marks का question आया है, क्या पूछा गया है, और क्या special point है, तो ये summary बहुत काम आती बच्चों को, तो ये वाली booklet में आप लोगों को PDA format में दूँगा, ठीक है जी, अच्छा, तो ये हमारे batch के अंदर include रहेगा, मतलब batch की price में include होई, ये तीनो books आपकी include है, दो volumes of class book और एक PYQ RTP compiler, सर्क्या study material भी हमको साथ रखनी पड़ेगी class में, अगर ह आपको books कहीं order नहीं करनी है, जब आप batch खरीद होगे तो आपका address लिया जाता है, वहीं order deliver होगा, मतलब dispatch होने में थोड़ा time लगेगे, 10 September तक dispatch होगा, अभी हम लोग पहला chapter तो हमारा PDF से ही करेंगे, in fact, in fact में आप सभी को एक request करना चाहता हूँ, I know, I know that is wrong, बट अभी क्य जो मैंने आज upload किया है, उसको please print कर वाले, ठीक है जी, तो फाइदा रहेगा उससे, सर हमको कोई register या notebook बना नहीं है, बिल्कुल बना नहीं है, चितना ज़्यादा लिखेगा इंसान costing में, उतना ज़्यादा अच्छा number लाएगा, तो class book जो हमारी है, उसमें हमने illustrations, problems, PYQRTP के questions लिएं, बढ़ हर question में हम cross referencing की जगे देंगे, और आपको सारे questions अपनी handwriting से copy में करने, अगर आपने ये कर दिया न, तो बाद में आपकी copy आपके लिएक asset हो जाएगी, तो अपने हाथ से लिखा हुआ जो समझ में आता न, उससे बहतर कुछ समझ में नहीं आ सकता, पूर जी, तो एक बार मुझे confirm करके बता दीजिए, क्या सभी लोगों को मेरी बात अच्छे से 100 प्रतिशत clear है, 100 वाला sign डाल दीजिए live chat में, so that हम लोग अब पढ़ाई शुरू करें हमारी, पढ़ाई मतलब actually topic ना है, अभी तक जो मैंने बाते बताई वो भी जरूरी थी, because induction भ जरूरी होता है, बच्चों को यह पता होना चाहिए, क्या करने वाले हैं, कुछ भी doubt नहीं बचना चाहिए, और यह भी बता दू मैं आपको, कि batch की strategy से लेके, या costing की strategy को लेके, अगर आपके दिमाग में को doubt रह जाता है, तो इस video के end होने के बाद comment box में डालना, क्योंकि अगर हम अभी doubt session चालू कर दिये न, तो जिस objective से आए हैं, वो पूरा नहीं हो पाएगा, कि आज हमको basics of costing भी पढ़ना है, काफी कुछ, ठीक है न, तो आपके जो queries हैं, वो sort out कर दूँगा, बहुत ज़्यादा को common queries आ रही होंगी, एक shots बना के डाल दूँगा, तो systematic way में कर करेगा, तो आपको तुम भी पानी पी लो भाई, मैं भी पानी पी लेता हूँ, उतके बाद हम लोग basics of costing शुरू करें, cool से, क्या बात है बहुत सही, amazing है, तुम सभी लोगों का जोश देखके मुझे भी बहुत अच्छा लग रहा है, और सच में मतलब, क्या बताओ, इतने दिन से classes नहीं हुई थी, इतना दुख हो रहा था मंदर से भाई, अब जाके वो आत्म संतुष्टी जो होती न, एक passionate teacher होता न भाई, वो पढ़ाय बिना नहीं रह पाता है, अगर teacher passionate है न, तो पढ़ाय बिना नहीं रह पाता, ओए, ये कौन आ गया भाई, ये कौन आ गया, ये कौन आ गया भाई, चलो एक story बताता हूँ मैं तुमको, ये न कारपेंटर करन भाई, भाई, तुमको involved हो न, example में, story में involved हो जाओगे, अपने आपको, manufacturer मान के, मेरे साथ चीज़ों करोगे, तो बहुत जिल्दी समय में आएगा, तो ये है करन भाई, कारपेंटर अपने, ठीक है, चलो, इनका न, एक बहुत बढ़ियां सा workshop है भाई, जह पर वो furniture बनाते हैं, कारपेंटर हैं तो furniture ही बनाएंगे भाई, उसमें तो कोई सवाल ही नहीं, MV सर जैसे लग रहे हैं क्या, ये MV सर का European version, इसकी photo लेकि MV सर को जरूर टेक करना, Instagram में, कि देखो सर हमको class में, पहले ही, पहले ही slide में MV सर मिल गया, लेकिन, लगता है MV सर के बि अगर ये कारपेंटर है, और अगर ये business कर रहा है, ये business का owner है, तो इसके सामने क्या problem आती है, मैं बताता हूँ, situation को समझने, करन भाई के पास एक customer आया, potential customer, मैं customer नहीं बोलूँगा, potential की भाई, अभी तो वो पूछने आया, पूछताच करने जाते न अपन, तुमको कुरस बनवानी sofa बनवाना, तो पहले चार जगे पूछोगे न, तो ये seller है, ये carpenter है, इसके पास एक customer आया, कहता भाई, मिर को इतने बाई, इतने का sofa बनवाना है, ये चार chair बनवानी shape की, और ये वाली quality of wood होना चीए, तो करन भाई से वो पूछते हैं, कि यार, कितने पैसे ल करना पड़ेगा, करन भाई को अगर बताना है, कि कुरसी कितने में बेचनी, तो सबसे पहले करन भाई को ये पता करना पड़ेगा, कि जब वो कुरसी बनाने जा रहा है, तो उस कुरसी को बनाने में उसके कितने पैसे लग रहे हैं, I hope you know, कि अगर business है, तो cost लगेगी, और cost से उपर में जब तुम बेचो के तभी business survive करेगा profit होगा, लेकिन अगर तुमें cost पता ही नहीं है, तो तुम सामने वाले को price कैसे दोगे, are you getting me क्या बोल रहा है, तो भाई सबसे पहले तो करन भाई को देखना पड़ेगा, कि इतने बाई, इतने का furniture बन रहा है, तो इसमें कितनी लकडी लग रही है, इस लकडी को carving करके, तुम shape दोगे chair का और sofa का, तो carving करने में तुमको लगेगा staff, तुमको लगेगे और बहुत सारे workers, उन workers को कितनी salary देना है, तुम अगर carpentry का workshop चला रहे हो, तो machines लगती है, बिल्कुल लगती है sir machines, तो वो machines का depreciation कितना आना च क्योंकि machine अगर तुमने एक बार खरीद ली तो उसका खर्चा तो तुमको वसूल तो करना पड़ेगा ना दोस्त, machine भले चल रही सालों साल तक, उसके बाद तुमने एक manager रखा होगा, तुमारे याँ चाय पानी आता होगा, अरे भाई, खर्चों की तो list ही खतम नहीं होती अब अगर मैं ऐसे मन में calculate करने बैठ गया तो फिर तो काम खतम, इसलिए करन भाई को जरूत पड़ रही है तुमारी, कौन हो तुम, तुम हो cost accountant करन भाई की, समझे गया, करन भाई तुमको सारा data बताएंगे, तुम वो पूरा data इकठा करोगे, और करन को cost of that order निकाल के बत करेंगे सर, सर, हम सबसे पहले पूछेंगे, क्यों भाई, कितनी लकड़ी लगने वाली है, कौन सी लकड़ी लगने वाली है, कितनी quantity लगेगी, कितने pieces लगेंगे, क्या rate की आती है, ऐसे करके तुमने material का cost निकाला, बराबर है, उसके बाद, तुम पूरा measure measure करोगे बढ़ रहा है, इस बंदे को भी पैसा देना पड़ेगा तुमको, उसके बाद जो आरी चला रहा है, cutting working कर रहा है, मतलब इतने सारे staff है, इतने सारी machine है, लकड़ी है, are you getting it? यह तुमारा पूरा premise है, जहां पर देगो, यह तुमारा workshop है, जहां पर काम चल रहा है, तो are you getting me? कि calculate करना complicated होता जाता है, और जितना complication बढ़ता जाएगा, उतना उसको structured करना पड़ेगा, ताकि विवस्तित तरीके से हो पाए, समझ रहे है मेरी बात को, are you getting it? ठीक है, अब मेरी बात सुनना ध्यान से, मैं तुमारे सामने एक wording लेकर आया हूँ, सबसे पहले सार, सबसे पहल of resources given up, given up, given up, in exchange of some goods or services, आज अगर करन ओनर है इस workshop का, और करन को अगर बेचना है, फरनीचर बना के तो सबसे पहले तो उसको ये पता करना पड़ेगा, कि उसने अपने कितने पैसे खर्च कि उसको बनाने में, the resources given up in exchange of some goods and services, जैसे उसने, जिससे बंदे से लकडी लियोगी उसको पैसा दिया होगा, in exchange of goods तुमने कुछ पैसा दिया, that is material, तुमने employees रखे हैं, जो cutting, cutting का का काम कर रहे हैं, जो carving, carving का का काम कर रहे हैं, उनको तुमने पैसे दिया, तुमने उनसे employment की services ली, तब ही जाके तो तुम पता कर पाओगे कि उस चीज की cost क्या आ रही है, are you getting it cost word का मतलब होता है, lagat, क्या होता है, lagat, अब ये lagat word के साथ में आप थोड़ा relate कर पाओगे, क्यों, क्योंकि तुम real life में भी use करते हैं, ये word, तुम real life में use करते हैं, करते हो न तुम, lagat word का तुम use real life में करते हो, तुम जाते हो फरनीचर वाले बास क्योंभी यह कित्ते लगेंगे इसके कित्ते हुए इसका कित्ता लगेगा तो कितना लग रहा है पैसा समझ रहो किसी चीज़ को करने में किसी चीज़ को बनाने में कितना खर्च आ रहा है that is लागत, that is cost लेकिन subject को हम लोग प्यार से costing, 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 costing बोलते हैं वैसे तो subject का पूरा नाम अगर आप study material में देखोगे तो वह cost and management accounting और हम पूरा ही पढ़ते हैं cost and management accounting लेकिन आप प्यार से costing क्यों बोलते हो तो अब मैं तुमको बताता हूँ costing का मतलब क्या होता है कोई भी word के आगे ing लग जाता है तो आप सबने English में पढ़ा होगा बच्पन में कोई भी जैसे कि cycle cycle है cycle तो अगर तुम cycle चला रहे हैं तो तुम cycling बोल देते हो मतलब verb हो जाता है ये noun है तो ये verb हो गया समझत तो इत्ती अंग्रेजी तो समझते हो न वैसे अगर cost noun है cost noun है तो costing verb है costing क्या है दोस्त वर्ब है इसका मतलब cost निकालना the process the steps of calculating cost या entertaining cost is called as costing cost word का मतलब समझगे लागत किसी चीज़ की क्या लागत है और उस लागत को निकालने का जो process है या technique है उस पूरी क्रिया को उस पूरे वर्ब को हम क्या बोलते costing it is as simple as that ठीक है जी यस सर very nice एक word आपको यहां दिख रहा है ascertaining मैं बता देता हूँ ascertaining का मतलब क्या होता है क्योंकि यह word आपको बहुत बार देखने को मिलेगा ascertain ascertain उम्मीद है कि भाई आप इसको याद रखेंगे ascertain is very simple it means calculation ठीक है तो ascertainment of cost so the technique and process of ascertaining cost is called as costing is it clear to you चलो भाई आगे चलो यह furniture वाला example हमने बढ़िया तरीके से देखा यह supervisor uncle जानते हो आप इनको यह जो mobile में बात कर रहे हैं पीछे सब लोग काम कर रहे हैं लेकिन यह उनको सब को supervise करते हैं उन सब को guidance देते हैं customer से कई बार पूचते हैं customer बोलता है कि नि इसको ऐसा नहीं ऐसा करवाओ तो वो सारा बंदा यह वाला बंदा करता है काम चलो जी अबना आपके सामने बढ़ियां सा दूसरा example लेकर आने वाला हूँ supermarket जानते हैं सब लोग supermarket जिसमें एक ही छट के नीचे बहुत सारी चीज़े मिल जाती हैं मतलब supermarket एक ही market में बहुत कुछ मिल जाती है more हो गया big bazar हो गया big basket हो गया geo more हो गया reliance mart हो गया demart हो गया क्या आप सबको पता है इसमें से सबसे जादा सबसे जादा best कौन सा चलता है वैसे तो subjective है यह चीज़ लेकिन फिर भी more or less जादा तर एक है जो सबसे जादा success है इन सब में एक success story है जिसको आज मैं depth में तुमको बताऊंगा कि वो success क्यों है किसको अपने आसपास का knowledge है demart बिल्कुल सही का lucifer तुमने demart बिल्कुल manjeet भाई absolutely correct खुशल कर्थन बिल्कुल सही बाद है demart अब मैं आपको बताता हूँ demart क्यों successful है अच्छा पहले मुझे यह बताइए सभी लोग कि super market का जो business है कि आज एक big bazaar खुला है आज एक geomart खुला है relance mark कुला है कई यह monopolistic business है या फिर एकदम perfect competition है पहले मेरे को इस बात का answer दीजी आप लोग कि जो super market वाली industry है what do you think is it perfect competition या फिर monopoly चल रही है और logopoli चल रही है क्या लगता है दुमें sir cut throat competition है competition बोल रहा वो कहता है मैं इत्ते रुपे में शक्कर दूँगा वो कहता है मैं इत्ते में शक्कर दूँगा चल ले मैं MRP पे इत्ते percent discount दूगा मैं इत्ते percent discount अरे भाई full perfect competition एकदम जवरजस्त वाला competition तो अगर competition perfect है मतलब prices को decide करना बहुत ज़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़ अब मैं तुमसे यह बोल रहा हूँ कि selling price को बढ़ाने का scope तुमारे पास नहीं है selling price को increase करने का scope तुमारे पास है क्या life में in this industry नहीं सर selling price को increase कर लूँ मैं ये scope मेरे पास नहीं है तो बताओ अगर तुमें अच्छा business create करना है अगर तुमें successful होना है तो कौन सा इकलोता option तुमारे पास बचता है बताओ which is the only option with you if you cannot increase your sales price what is the only thing with you to increase the volume and to become more profitable cost price को कम करना जो चीज तुम जितने में कर पा रहे है उसको और optimize करो उसको और better करो उसको और सस्ते में करके दिखाओ जितना ज्यादा सस्ते में करके दिखाओगे उतना profitable रहोगे और उतना sound हो जाएगा तुमारा business and that is the reason behind the D-Mart success कितने बच्चे excited है actually in detail में जानने के लिए कि sir D-Mart ने ऐसे क्या ऐसे क्या काम किये जिसकी वज़े से वो अपनी cost decrease कर पाया कितने बच्चे जानना चाहते हैं इस बात को बताईए आप सबको मैं बता दूँ मैं proudly यहाँ पर बोलना चाहूँगा proudly भाई मेरी गंपी तो नहीं है बढ़ फिर भी proud word लगा दिया मैंने कि यह cost leader है इस market का cost leader मतलब बाकियों से बहुत कम cost में वो same चीज डिलेवर कर देता है लोगों को बाकियों से कम cost cost leadership है आपर दी मार्ट के पास और इसी वज़े से वो most successful है most successful चलिए सर डेप्थ में चलते हैं डाइव करते हैं डी मार्ट की case study के अंदर तो आप सभी नहीं चित्र तो देखा होगा आपके शहर में आसपास वैसे मैं तो छोटी जगह से हूँ यहां तो दूर दूर तक डी मार्ट नहीं है लेकिन इतनी awareness मुझ में है मैं शहर जाता रहता हूँ और मैंने भी अपनी पढ़ाई जो है शहर से करिये इसलिए आप टोटली अवेर अप दिस और जो भी आप मेरे जैसे जो छोटी जगह से होँगे इक बजार में जाओगे या बेस्ट प्राइज में जाओगे आप देखोगे ना इंटीरियर बड़ा तगड़ा रहता है एकदम प्यारा इंटीर रहता है ऐसी lighting वाइटिंग बहतरीन वाली है लेकिन डी मार्ट की रूफ देखो तु इमार्ट की रूफ देखो बहुत ज़्यदा attractive नहीं है सर ऐसी normal सी है steel with steel का जो भी इनोंने बना दिया वैसा है अच्छा तुम shelf देखो shelf देखो तुम shelf सर shelf भी basic है एकदम बहुत ज़्यदे ऐसे तगड़े वाले shelf नहीं की एकदम सुंदर सा दिख रहा है एकदम चमक रहा है lighting एकदम भड़कीली डाली हुई है लिकुल नहीं सर एकदम basic अच्छा तुम्हारे जो price के card लगे हूँ न वो भी देखो तुम price के card भी simple से paper में print करके डाले हुए देखो जहां भी तुमको price के card देख रहे है जैसे वहाँ पर वो कौनसा cheese वीज रखा हुआ है toast रखा हुआ है वहाँ पर toast toast के packet के उपर वो price का card जो रखा हुआ है तुम अच्छे से देखो simple से paper में काले color से print करके डाला हुआ है क्या बात करो सरा तो इतनी बड़ी company होने के बाद भी सरी क्या चिंदी पने चल रहे है यह चिंदी पने नहीं है भाई यही difference create करता है आज अगर तु किसी चीज की तेरी requirement है regular basis में जैसे आज मैं राशन regular basis में लेता हूँ किराना का समान regular basis में लेता हूँ मेरे को नई मतलब की जहां से मैं लेता हूँ वो कितना सुन्दर है कि कोई luxury खरीदने थोड़ी आ रहा हूँ मैं कि एकदम महौल बनना चीज ज्वैलरी की दुकान में जाते हैं तो बात अलग है तुम extra पैसा लेके जा रहे हो दिखने में अच्छा लगना ची मिल रहा है और एक जगे MRP से 5 रुपए भी कम मिल रहा है न तो तुम मुलो कि चल यार चार कदम ज्यादा चल लेता हूँ लेकिन MRP से 5 रुपए कम तो मिल रहा है न फाइदा हो रहा है मेरा क्योंकि तुम इतना तुमारे household के खर्चे हैं ये बाई जितना बचाओ के उतना अच्छा है और भारत में तो बिलकुल चलना भाई भारत में तो दो दो रुपए के लिए लोग दो किलूमेटर चलने है तो यहां तो MRP से कम मिल रहा है भाई बिलकुल जाएंगे सवाल ही नहीं उतना तो यह दीमार्ट की बहुत बड़ी खास बात है कि उसने अपनी जो स्टोर्थ बनाए है न बहुत लो कॉस्ट में बनाए है जबरदस्ती का interior decoration नहीं किया जबरदस्ती की lighting ने डाली जितना required बस उतना जितना essential है क्योंकि हमारा main mission यह है कि हम आपको जो goods देंगे वो MRP से कम दाम में देंगे बाकियों से कम दाम में देंगे जो बाकी नहीं कर पाएंगे वो हमको करके दिखाना है I hope you are getting it अब आप employees को देखो बाई दीमार्ट में आपको employee मिल जाएंगे जो एकदम फटाफट फटाफट काम कर रहे होंगे multi-purpose वाले employees होंगे तो दीमार्ट जो अपने employees भी लाता है न भाई वो ऐसे बहुत highly qualified और highly paid salary वाले नहीं basic qualifications है 10th past 12th past basic graduation सब को लेता है लेकिन proper training देता उनको proper समझाता है कि कैसे shelf को जमाना है कैसे billing करनी है यह सब पर उसने बहुत focus किया है तो unnecessary ऐसा नहीं कि भाई वो जो billing counter में बैटा हुए एक्टम पहतरीन दिखना चीए suit उट पहना और tie by पहना यह सब matter नहीं करता भाई अगर उस बंदे को तुम कम salary दे रहा हो तो overall company कम cost में चीज़े कर पा रही है अब यहाँ पर ऐसा मत समझा कि अरे आज तो गलत इस और उसको कम पैसा दे रहा है ऐसा नहीं जिसको जिसकी requirement जो जिसी skill रखता है वैसा उसको दिया जाता है लेकिन d-mart की खास बात यह है कि वो कम cost में employee भी procure कर लेते है कम salary भी अब मैं कुछ और ऐसी बाते बताना चाहता हूँ जो चितरों से नहीं पता चलेगी लेकिन discussion से पता चलेगी सबसे पहला सब USP मतलब होता है unique selling point सबसे पहली ownership model आपको पता है आपके जो भी बड़े-बड़े marts होते है न वो आपको mall में भी मिल जाएंगे luxurious जगे पर मिल जाएंगे लेकिन d-mart ऐसा नहीं करता d-mart क्या करता है न d-mart रुक के stores खोलता है बाकी जगे न एकदम store जल्दी-जल्दी-जल्दी-खोल जाते कि भाई मेरे को न land lot पर dependent नहीं होना मैं land खरी दूँगा अपना बनवाऊंगा अपने हिसाब से बनवाऊंगा ताकि बाद में rent जो बढ़ता है न उसका भी दिक्कत ना हो और कल को land lot बोल दे कि खाली कर दो खाली कैसे करेंगे भाई mall के पास बनाएगा तो mall में बड़े heavy rate रहते हैं भाई और दिमार्ट का जो focus है वो middle class है भाई तो middle class वाले mall में नहीं आते जादा मैं भी नहीं जाता मैं भी नहीं जाता भाई क्यों? क्यों unnecessary पैसा देना? अपना काम बनता ना? अपना काम तो ऐसी बन जाता है नॉर्मल दुकानों से तो क्यों जाया भाई? वही सेम चीज़ के लिए जादा प्राइज में डिमार्ट ने इसी चीज़ को समझा कि लोगों के mind में एक perception है कि mall में जाएंगे तो महँगा मिलेगा आप में से जितने भी लोग शेहरों में रहते हैं और अगर डिमार्ट जाते हैं तो सही से बताना क्या ये सबसे main reason है या नहीं जाने का सही से बताना, agree करके नहीं है तो कुछ और बताना कि नहीं सर्थ हम तो इसलिए जाते हैं सर्थ क्योंकि वो ownership model में काम अरे वो सब तुम्हें क्या करना वाई सर्थ हमारा सबसे main purpose क्या है हम जा रहे हैं वहां पे 100 रुपे वाली चीद हमको 80 रुपे में मिलगे क्यों नहीं जाएंगे यार हम क्यों नहीं जाएंगे हम लिस्ट बनाते चलेंगे महिने में एक बार जाएंगे रुख जाएंगे जल्दी बाजी में नहीं खरीदेंगे लेकिन सर्डिस्काउंट में खरीद के लाएंगे ठीक है चलो उसके बाद बात आती है सर हमारी अपको लगता होगा ऐसे कैसे डिस्काउंट देरा है सर डिस्काउंट देगा तो लॉस्स में नेसिंन ही जली जाए मम्पणि जी नहीं दोसर fish बिल्कुल नहीं, इस burक में huge discount ं dont बाकी store भी खरीदते है नाइकon बिलने इन नहीं बाजु वाला माट भी तो बल्क में खरीदेगा, उसको भी तो discount मिलेगा, फिर तुम कैसे सस्ता बेच पा रहे हैं, वो क्यों नहीं बेच पा रहा, दीमाट ने क्या बोला, दीमाट ने देखा कि आर इंडस्ट्री में न, credit period चलता है, तीन हफ़ते हैं, सुनन, सुनन, credit period चलता है, मतलब आज मानलो, जो मोर मेगा इस्टोर है, मोर मेगा इस्टोर ने मानलो, पारलेजी से, directly procure किये, बहुत सारे पारलेजी के packets, तो मोर मेगा इस्टोर उनको तीन हफ़ते बात पैसा देता है, credit period मिलता है न 3 हफते का 21 days का लेकिन DMART क्या बोलता है मैं अपने सारे supplier को एक हफते में payment करूँगा मैं अपने सारे supplier को एक हफते में payment करूँगा supplier खुश कि भाई हमारा जो 21 दिन तक पैसा फस जाता है वो अगर 7 दिन में मिल रहा है इस बंदे को ज़्यादा discount दूँगा क्योंकि ये बंदा जल्दी पैसा payment करता है बताओ क्या बाकियों से ज़्यादा discount मिला DMART को की नहीं मिला क्या बात है सर तो faster creditor payment दूसरा DMART ने इतना सोच समझ के अपने slots बनाया है चीजों को रखने के कि वो हर brand को रख लेता है regional brand को भी रख लेता है national brand को भी रख लेता है तो मैं हर चीज मिल जाती एकी roof के अंदर और क्योंकि एकी roof के अंदर हर चीज मिल जाती है और football भी बहुत होता है बहुत सारे लोग आते हैं तो companies वाले न डी-mart को पैसा देते हैं किस चीज का कि भाई हमारे item को जादा आगे display करो हमारे समान को यहां दिखाओ जहां पर लोगों की जादा नजर जाए वहां हमारे समान को रखो हम आपको fees देंगे उसकी जिसको बोलते हैं slotting fees क्या बात है और जो सबसे पहले मैंने चित्रों की मदद से तुमको समझाया था low interior cost interior की जो cost है वो भी उसने low रखी हुई है जबरजस्ती का ताम जाम कुछ भी नहीं है less aggressive marketing तुम कभी वैसे जबरजस्ती की marketing ने दोखोगे दी-mart की दी-mart का क्या कहना बाई हमारी जहां पर store है उसके आसपास के 5 km के radius के लोग हमारे main customer है तो जब भी वो कोई scheme या offer लेके आता है तो आसपास में बड़ी सी holding लगा देता बस जबरजस्ती के ad-wed कभी नहीं देगा दी-mart जबरजस्ती की digital marketing भी नहीं देगा उसको पता है कि मेरे target customer कौन है और उनको कैसे पता चलेगा कि मैं कोई offer लाया हूँ तो वो अच्छे से किसी chalk में holding लगा देगा इस तरीके से चीज़े करता है तो ये कुछ खास बात हैं सर जो दी-mart करता जिसकी वज़े से वो cost leader बन पाया अब आपसे मैं ये पूछना चाहता हूँ क्या आप इस बात से agree करते हो कि in the current business scenario मैं जो लिख रहा हूँ उसको द्यान से पढ़ना in the current business scenario most of the most of the business are in very high competition do you agree आज के समय में सर business world इतना जादा dynamic हो गया है कि हर industry almost highly competitive हो गई है कितने लोग इस बात से agree करते हैं बताइए how many of you agree with this कि सर बहुत highly competitive हो गया business आज के समय से बिलकुल very high competition agreed नँ so don't you think कि cost leader बनना अब तो सब चाहते है सब cost leader बनना चाहेंगे और cost leader इंसान तभी बन पाएगा जब वो कुछ ऐसे तरीके निकाले जिससे वो अपने आकी जो costs हैं अपनी चीजों की जो cost हैं जो वो product बनाता है बेजता है या services देता है उसको minimum cost में deliver कर पाए तो मैं इस example की मदद से आप लोगों को cost leadership की जरूरत महसूस करवाना चाहता था कितने लोग अब महसूस कर पाए हैं कि सर आज के समय में हर industry में cost leadership को attain करना बहुत important हो गया there are exceptions जहाँ पर cost leader importance नहीं होता जहाँ पर जैसे की भाई तुम smartphone में देख लो तो apple अपना अलग class बना के रखा हुआ है तो वो महगा लाता है बाकियों से काफी महगा लाता है वो exception हो गया पर मैं in general बात कर रहा हूँ in general most of the industries are highly competitive and cost leader बनने की सब की इच्छा होती है तो चलिए cost leadership के बारे में बात कर लेते तो क्या बोला था stories के बारे में बात करेंगे examples लेंगे real life के लेंगे उसके बाद अंग्रेजी पढ़ेंगे अब तुम अंग्रेजी पढ़ोगे तो आराम से समझ में आएगा तुमको कोई दिक्कत नहीं है तो cost leadership तुमको expiry वाला चीज बेचता था नहीं सर उसने ऐसी चीजों में optimization किया जहां से overall organization की cost कम हो जाए ऐसी जगे पर उसने discounts लेकर आए इसलिए ultimately वो आपको same quality की चीजें कम दाम में दे पारा as compared to others ठीक है लेकिन सर कैसे कोई achieve कर सकता है cost leadership तो यह जो मैंने आपको पूरा एक एक चीजें बताई न कि वो procurement इतने सही तरीके से कर रहा था marketing ऐसे बढ़ियां तरीके से कर रहा था store खोलता है तो बहुत सोच समझ के खोलता है यह उसका एक robust cost and management accounting system है robust का मतलब होता है धासू धासू और भाई अगर cost leader बनना है तो cost को minimum करने की जुरत पड़ेगी और किसी चीज को तुम अगर सुधारना चाहते तो पहले उसको समझना भी तो पड़ेगा जब तुम यह सीखोगे कि cost कम से कम कैसे मतलब cost calculate कैसे होती है तब तो तुम यह सीख पाओगे की cost को कम कैसे करना है cost को सुधारना कैसे improve कैसे करना है तो हमारा जो पूरा subject है न भाई उसका नाम cost and management accounting इसलिए है क्योंकि cost का management के साथ बहुत बड़ा relation क्या होता है accounting एक post-martem वाले चीज़ है यह हो गया इसका financial statement बना दिया लेकिन costing एक ऐसी चीज़ है जो आपको business में real time में help करती है अरे तरको पता भाई वहाँ पे वो चीज़ सस्ती हो गई है चल इसका order cancel कर वहाँ से खरीदते हैं something like this इससे भाई business की survival जो business अच्छा चल रहा है कि नहीं चल रहा cost बहुत बड़ा matter करता है उसके अंदर financial statement सुंदर बनाओगे तो उससे business का growth नहीं बड़ेगा समझे रहे मेरी बात को तो cost का management में बहुत बड़ा involvement है इसलिए इस पूरे subject के अंदर हम लोग cost कैसे calculate होता ये भी सीखेंगे और कैसे cost के कुछ ऐसे tools है जो management help लेता है अपनी cost reduce करने में that is the objective of this subject फिक है बिलकुल लेंगे दीक्षान्द भाई ये कोई पूछने वाली बात है तो बारा मत पूछना क्लोर्मिंट फिक है चाँ हर attempt के revisions चलेंगे जब तक है जहां डोंट वरी पर सही समय पे है ना थोड़ा से इंतिजार करिए जो मैंने series चलोगा थी वो भी resume होगी एक से दो दिन के अंदर announcement भी करूँगा उसके बारे में don't worry चलो जी अब एक बात बताना भाई मज़ा आ रही है कि नी मज़ा आ रही है दिल garden garden हो रही है कि नी हो रही है जल्दी comment box में बताओ मैं पानी पी लेता हूं तक तक चलो बहुत अच्छी बात यार very good amazing अब मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं अभी हम लोग क्या topic पढ़ रहे है अभी हम लोग basics पढ़ रहे हैं basics जब हम basics पढ़ रहे हैं तो हम न kind of इसके अंदर कोई भी numerical नहीं पढ़ रहे है no numerical तो अगर तुम basics की 2-3 classes के basis पर ये सोच लोगे क्या बैयार costing में तो बता theorist theory है यार सारी यार कोई numerical ही नहीं आता तो आप गलत सोच रहे हैं बेटा क्योंकि जो costing होता है न उसमें जब तुम basic चीज़ों को समझ लेते हो फिर मज़ा आता है numerical करने तो थोड़ा से इंतिजार करना numericals का numericals जब आएंगे तो और ज़्यादा मज़ाएगा थोड़ा समय ऐसे निकालना पड़ेगा एना आप लोगों से जो है सहीयोग की आशा रखता हूं कि आप सिर्फ basics के basis पर पूरे chapter को जजना कर लें कि अरे ये तो practical बताय थे सर ने ये तो practical लगी नहीं रहा है बताओ यार ऐसा थोड़ी होता है तो ऐसे allegations ना लगाए भाई तो अच्छा होगा चलिए तो अब मैं आप लोगों के सामने लेकर आया हूं दूसरा topic objectives of cost accounting भई जो cost accounting तुम subject पढ़ रहा हो क्या objectives है तुमारे क्या purpose क्या objective मतलब kind of purpose इससे क्या achieve हो रहा है तुम what are the objectives you want to achieve by using cost accounting एक एक करके समझेंगे objectives ठीक है सर्थ बताओ जल्दी से सर्थ कोई दिक्कत नहीं है एक आच्छी तरवित्र देखें क्या है सबसे पहला तो बहुत simple है मैं directly इसको पढ़ा सकता हूं कोई दिक्कत नहीं है सब सबसे पहला होता clerical work जो तुम लोग बड़े मतलब तुम लोग जब professional बन जाओगे तुम जब chop करोगे तो तुम्हें ये काम करना नहीं तुमसे juniors करेंगे clerical लेकिन तुम्हें पता होना चाहिए न अगर तुम किसी चीज कोई चीज तुम्हें पता ही नहीं है तुम अपने juniors को कैसे सिखा होगे तो costing के records कैसे बनते हैं costing का calculation मतलब cost का statement कैसे बनता है किसी particular product की cost कैसे निकाली जाती है different different type के खर्चों को कैसे बाटा जाता है common खर्चों को कैसे allocate, apportion किया जाता है ये सब कुछ कहलाता है ascertainment of cost तो कोई भी ऐसी चीज जिसकी तुम्हें cost निकालनी है समझना कोई भी ऐसी चीज जिसकी तुम्हें cost निकालनी है जैसे for example आज एक company है let's say lens card lens card ये calculate करना चाहती है कि उसका एक particular product आया specs का तो वो कितने में बनके निकला cost तो वो उसका हो गया cost object उसकी cost निकालना is the ascertainment of cost तो पहले हम in general ascertainment of cost सीखेंगे subject के अंदर तो पहला objective हमारा होता है subject का कि कैसे cost calculate की जाती है with the different chapters we are going to achieve this तो जैसे आप material chapter अलग पढ़ोगे labor chapter अलग पढ़ोगे फिर आप indirect खर्चों का chapter पढ़ोगे जिसको हम overheads बोलते हैं फिर आपको एक basic idea लगेगा फिर आप अलमत में statement बनाना सीखोगे कि कैसे फिर cost का statement बनाया जाता है और फिर उसको industries में कैसे apply करते हैं देखो तो main objective of cost accounting is accumulation and ascertainment of cost accumulation क्यों लिखा हुआ ऐसा क्या होता बैक organization में different different heads में खर्चे बुक हुए है जैसे आज workers हैं तो बहुत सारे different workers हैं material अलग लग type की material आए हैं लेकिन कोई particular चीज बनाने जैसे ही calculator बना होगा caseo की factory में calculator बना होगा तो उस calculator को बनाने में exactly इसके कौन-कौन से खर्चे हैं जो इससे related हैं वो इकठा करना पड़ता है अलग-अलग sources में से उसको कहते है accumulation collection of all the cost इकठा करना बोला न मैंने collection of all the cost from the different records like accounts, invoices, other documents something लेगे उसको बोलते हैं अगला होता है असाइन असाइन मतलब कभी-कभी क्या होता ना कुछ खर्चे common होते तो मानलो 100 रुपे का खर्चा हुआ उसमें से 30 रुपे का इसको बटना ची 50 का इसको बटना ची 20 का इसको बटना ची that is assignment बटवारा कर और फिर last में आता ascertainment की जिस चीज की तुम cost निकालने बैटे हो उसका total calculation करना arithmetic calculation of cost items की material कितने रुपे का लगा labor कितने रुपे का लगा फिल मिला के चीजों को एकठा करके जोड़ना that is ascertain ठीक है तो बहुत basic सी बात है अब सुनो भई iPhone 15 launch होने वाला है और एक सबसे बड़ी चीज जिसमें लोगों की नजर पैठी हुई है कितने रुपे में launch होगा या कितने dollars में launch होगा मतलब determination of selling price तो भाईयों और बैनों मेरी बात ख्यान से सुनिये बहुत सारी ऐसी organizations होती है जो costing का यूज सिर्फ cost control के लिए कम करने के लिए नहीं करती उनको costing सबसे पहले तो इसलिए करनी पड़ती है ताकि वो decide कर पाएं कि वो जो product launch करेंगे उनका क्या price रखना है समझ रहे हो मेरी बात को तो cost में जब profit जोड़ते हैं तब selling price आता है तो profit तो होगया तुमारी desire की वे तुम्हें कितना profit जोड़ना है लेकिन cost तो एक fact है ना कि उसमें इतना खर्च लग रहा है तो पहले इंसान cost निकालता है फिर profit जोड़ता है फिर selling price determine होती है तो एक और बड़ा objective होता है cost का बहुता है determination of selling price determination of selling price अच्छा दूसरा profitability sir profitability क्यों अगर तुम ऐसे market में हो जो वो highly competitive है तो cost का calculation करना इसलिए जरूरी है ताकि तुम ये जान पाओ कि इस particular project को deliver करने में इस particular product को बेचने में मुझे कितनी profitability हो रही है I am not talking about organization I am talking about a particular cost object जिसकी cost निकाली जा रही है जिसको तुम बेच रहे हो something like this जैसे calculator है ये calculator 340 रुपय का भी करा है तो KCO company will be interested to know कि एक calculator उनको कितने का पढ़ता है पढ़ता है सब उतने पढ़ता कितने का पढ़ता खाता है जम छोटे बच्चे थे दोस दोस लोग गुंदा तुरे को पता भाई ये समोसे वाला भाई 10 रुपय का समोसा देता है 2-3 रुपय में तो इसका समोसा बन जाता है ये आलू इतने का या ये मसाला इतने का या तेल इतने का या ये गैस इतने की आई बहुत सस्ता पढ़ता भाई तुम भूल जाते हो कि उसने employee रखे हुए तुम भूल जाते हो कि वो इतना heavy heavy rent पे कर रहा है बहुत सारी चीज़े तुम भूल जाते हो इसलिए cost वाला subject आया है कि तुम ऐसे गलत perception में ना जी हो क्यों रहे गज़ब business model है भाई पड़ाय लिखाई करने का कोई मतलब नहीं कल से अपन भी समोसा बेचते हैं ऐसा नहीं होता भाई समझ रहो ने मेरी बात को क्या बोल रहा हूं तो अगर किसी organization को price decide करते नहीं बनता तो profit निकालने के लिए भी तो उनको cost निकालने पड़ेगी मतलब जिसको selling price determine करना है वो अपनी cost price निकालेगा उसमें profit जोड़ेगा तब उसको sales price मिलेगा और जिसका sales price पहले से determined है तो sales price में से वो profit minus करके cost price निकालेगा I think यहाँ पर mistake हुई है यहाँ पर ऐसा आना चीज selling price less profit is equals to cost price इसको सुधार लेना भाई मैं भी printing वाले booklet भेजने से पहले इसको correct कर लोग अब मेरी बात ध्यान से सुनिएगा सारे बच्चे boys and girls, ladies and gentlemen ध्यान से तो हमने अभी तक सर पहला objective पढ़ा था cost को ascertain करना यह पहला objective, दूसरा objective है cost निकालेंगे तभी तो selling price decide कर पाएंगे cost निकालेंगे तभी तो profitability पता चल पाएंगे so cost accounting helps us in determination of selling price and profitability in a competitive business environment selling prices are determined by the external factors नेरे हाथ में नहीं होता but cost accounting system तुमको costing देता है तुम्हें cost price देता है उससे तुमें न यह पता चलता है कि rate कैसे negotiate करना है आज मुझे एक बात बताओ अगर तुमको पता ही नहीं होगा कि तुम्हाई चीज कितने की पढ़ता खा रही है सामने वाल अगर तुमसे negotiate कर रहा है तो तुम कैसे उसको जवाब दे पाऊगे जैसे आज वो excuse me brother वाले होते हैं सरोजनी market में excuse me brother इधर wallet लोग ये 500 रुपे का मैंने बुला नहीं भाई 100 रुपे का लोगा अरे सर 100 रुपे तो बहुत कम होगा अच्छा एक काम करो सर आप 200 रुपे का ले लोग नहीं भाई मैं तो 100 का लोगा बाद में मेरे को 100 का दे दिया ऐसे दे दिया क्या 300 वाली चीज 100 में दे दिया उसको पहले से पता है कि उसकी cost क्या है उसको पता है उसकी cost 80 रुपे है या 70 रुपे जो भी है तभी तो उसने मेरे को 100 में दिया ना वरना हो 100 में कैसे दे दे तो rate negotiation करने के लिए पे तो cost पता होने ची बन दे got it or not जल्दी बताओ everyone ओ भाई तुमसे पूझ रहा हूँ बताओ गावसर से सीखा है ना पनने तो ये attention grabbing ओ भाई तुमसे तुमसे बात कर रहा हूँ क्या कहना तुमारा negotiate करने जाओगे अगर तो cost पता होने ची की नहीं मालो तुमारा खुद का business है तुम कोई चीज बेच रहा हूँ जैसे कपड़े वाले कपड़े वाले तो परिशान हो जाते है ladies जाती है सप्ते अनास कर देती दुकान का फिर बाद में negotiate अलग करती है कितने का भई है ये ये suit 1000 रुपे का अब ये 300 में दो कि क्या अरे यार क्या बात होती 300 में फिर भी वो बंदा 500 रुपे तक में दे रहा है क्योंकि उसकी cost price 400 की वो mind में उसके रहता है अमझे रहो ना? ठीक है cool, no problem आगे बढ़ते हैं let's go to the next part अब मैं तुमारे सामने एक word लेके आ रहा हूँ जिसको बोलते हैं से हम लोग cost control अच्छा उसके पहले उसके पहले एक और example एक और case study के बारे में बाग कर लगते हैं आपको भी logo कौन सी company का दिख रहा है नाम भी लिखा हुआ है एरटल टेलिकॉम is a highly competitive market आज अगर geo price कम करेगा तो एरटल is pound to reduce the prices करना ही पढ़ेगा एरटल तो यह एक ऐसे market में है जहां पर अगर उसको यह देखना है कि वो survive कर पाएगा की नहीं तो cost price निकालेगा market के price से compare करेगा और फिर आगे बढ़ेगा समझ रहे हैं मेरी बात को तो दो type की industries होती है जैसे apple है वाई अब यह वाली example की मदद से मैं आप सभी लोगों को na cost control करके एक term है वो समझाना चाहता हूँ left side में आपको दिखेगा सर डिटॉल का hand wash का एक session जिसमें लिखा हुआ super saver 99 rupees only और right side में आपको दिखागा सेvlon ठीक है वाँ भी 99 rupees आपको दिखेगा डिटॉल को बनाने वाली company का नाम है racket bank के सर यह तो पहली बार सुना सर अच्छे से देखने डिटॉल का packet का भी घर जाके racket bank के सर करके तो सकता है मैं pronunciation गलत कर रहा हूँ और दूसरा saverlong ITC बनाता है ITC पता नो कलकत्ता में जिसका head office ITC तुमने शायद BC के में पढ़ा हूँ ठीक है तो मैं एक hypothetical situation ले रहा हूँ यह कोई reality नहीं कालपनिक story है यह पता चला तुम जाके net में search कर रहा है तुम्हें समझाने के लिए कालपनिक story है ठीक है तो you are a manufacturer of Savlon and Wash मान लो कि तुम ITC कंपनी के management में तो सबसे पहले सभी लोग chat box में यह लिखिए कि मैं एक निर्माता हूँ यह क्या लिखवार हो सरा तुम्हें feel करना पड़ेगा बाई कि तुम एक manufacturer हो English में लिखना तो English में लिखो I am a manufacturer यह फिर मैं एक निर्माता हूँ अगर आप यह लिखोगे तब तो feel कर पाओगे पहले लिखोगे तब ना feel कर पाओगे लिखो लाइब चैट में मैं एक निर्माता हूँ और तुम क्या बनाते हो मैं तुम्हारा product बता रहा हूँ तुम savalon का hand wash बनाते हूँ ठीके ज़र savalon का hand wash बनाता हूँ and the manufacturer of savalon hand wash currently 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 जो cost price per unit है जो मेरा सैशे का एक packet बनता है एक packet बनता है उसकी cost जब मैंने निकाली average है तो वो cost आ रहे है मेरी परीबन 120 रुपीज 120 रुपे का मेरे यह packet बनके निकल रहा है savalon का ठीक है और अभी market में price चल रहा है selling price 160 per unit ठीक है sir no problem यह savalon की बात कर रहा हूँ मेरा main competitor है detall detall hand wash detall hand wash जो है उसकी cost price per unit है 80 रुपीज per unit और selling price है 160 per unit यह मानलो 165 per unit यह मैं बात कर रहा हूँ आपसे pre-covid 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 की बात कर I am talking pre-covid यह पूरी hypothetical situation है न अगर आप इसमें पूरी तरह focus करके अपने आपको involve करके समझते हो न तो आपको cost control समझ में जाएग तो आप savalon hand wash की निर्माता हो और savalon का hand wash बनता है 120 रुपे प्रती unit में और बिकता है 160 रुपीज per unit में और pre-covid काल की अगर मैं बात करूं तो यह cost structure था कि savalon वाले बनाते थे 120 का और बेचते थे 160 का तो उनको profit मिल रहा था 40 रुपे का और detall hand wash वाले जो हैं बाई वो 165 रुपे में बेच रहे थे 80 रुपे का बना के तो definitely आपको समझ में आई रहा होगा कि detall वाले का अच्छा खासा margin है बाई detall वाले का अच्छा खासा margin है अब covid के पहले ना hand wash का इतना चलन नहीं था मतब था लेकिन एक market limited था थोटी जगे में, rural areas में थोटे towns में उतना hand wash का चलन नहीं था साबन सी काम चल जा था लेकिन covid के time थोड़ा सा trend चला भाई hygienic रहने का तो demand बढ़ने लगी अब detall ने देखा भाई कि demand तो बढ़ रही है लोगों में वो जगरुकता आ रही है कि हमको भी hand wash खरीदना है तो detall ने ये सोचा या कि अब वक्त आ चुका है high volume बेचने का तो detall ने दन से क्या किया देखो भाई तुम चौक जाओगे देखके detall अपनी new selling price announce करता है detall अपनी new selling price announce करता है अब 165 रुपे वाला सेशे मात रखेवल only 99 रुपीज अरे भाई साब सेवलोन के निर्माता हो तुम तुमारे पैरो तले जमीन के सक गई सही सही बताना भाई अगर तुम सेवलोन के निर्माता हो और तुमको ये news सुनने में आती रात को मार्च 2020 के महिने में है ना वो जिस दिन थाली वाली बजाई थी उसके एक दो दिन बाद तुमको ये news सुनने में आती है कि जो hand wash है डे टॉल का वो 99 रुपीज में आने वाला जो 165 में बिकता था तुमारे पैरो तोले जमीन के सक गई क्यों इसलिए खिसक गई तब तुमको समझ में आया कि भाई साहब वो 165 में बेचता था 99 करते मतलब उसकी कॉस्ट कितनी कम होगी मतलब मेरी फैक्टरी में कितना गडबड काम चल रहा है मेरी फैक्टरी में तो कॉस्ट कंट्रोल होई नहीं रही है मैं तो 120 में उस चीज़ को बना रहा हूँ मैं तो उस चीज़ को 120 रुपे में बना रहा हूँ वो अगर 99 में बेच पा रहा है मतलब उसकी कॉस्ट 99 से कम होगी तो मैंने थोड़ा सा रिसर्च करने की कोशिश करी मैंने थोड़ा सा research करने की कोशिश करी और research करने के बाद मुझे ये पता चला भाई कि उसकी cost मात्र 80 रूपीज है अब मैं आपको बताता हूँ as a manufacturer of savalon मेरा सबसे main aim अभी क्या होगा पता सबसे main aim तो मेरा ये होगा कि तो मैं market से बाहर हो जाऊँगा तो सबसे पहले तो मैंने भी 160 वाले को 99 रूपीज पर unit only कर दिया आप packet में देख सकते हो 99 रूपीज पर unit लिखा हुआ 199 करके 165 लिखते थे पहले तो अब 199 करके 99 लिख दिया तुम्हें अगर तुम्हें भी market में रहना है वो जितने में बना पा रहा है तुमको भी उतने में बनाना पड़ेगा नहीं तो तुम बाहर हो जाओगे क्योंकि अगर तुम 99 में बेच रहे हो और तुमारी cost price अगर 120 रह गई तो तुम तो loss में चलेगा न 21 रूपीज का loss हो रहा है तुमको क्या ऐसे तुम लंबा खेल पाओगे बताओ क्या तुम ऐसे लंबे market में रह पाओगे अगर तुम कोई चीज 99 में बेच रहे हो और वो तुम बना रहे हो 120 में क्या तुम market में रह पाओगे जी नहीं सर्वाइब करने के लिए सबसे पहले तुमको तुमारी कोस्ट को उस लेवल पर लाना पड़ेगा जिस लेवल पर तुमारे competitor पहुँच चुके है market में बड़ा नाम करना तो दूर की बात है पहले market की बराबरी तो करो ओ भाई सुन रहो तुम से बात कर रहा हूँ समझे गया की नहीं गया जेपा फिर से बताता हूँ सुनो तुम इतना महंगा बना रहे थे इतना महंगा प्रोड्यूस कर रहे थे क्योंकि शायद तुमने बहुत ज़्यादा स्टाफ रखा हुआ था शायद तुम माटेरियल सस्ता खरीदते नहीं थे अच्छे से ध्यान नहीं दे रहे थे बिजनिस में तुमको बोल रहा हूँ तुमें एक निर्माता हो कम करो कॉस्ट तुमारी ढूणो तरीके कैसे कॉस्ट कम करना है इसी को बोलते है कॉस्ट कंट्रोल तो कॉस्ट कंट्रोल का मतलब होता है कि हम जो भी product जो भी services deliver कर रहे हैं जो भी output हमारा बेच रहे है market में उसकी cost को उस level तक लेकर आना जिस level पर industry में बाकी लोग बैठे हुए हैं क्योंकि अगर आप उस level से उपर हो ना तो फिर आप बहुत जिल्दी market से बाहर हो जाओ that is the definition of cost control अब सुनो मेरी बात यांस maintaining the discipline in the expenditure अब तुमको budget बनाने पड़ेंगे अब तुमें लोगों को लगाम लगाने पड़ेंगे ओ भाई इससे ज़्यादा करचा नहीं करोगे अच्छा इस टीम में कितने लोग काम कर रहे हैं जरूरत है उत्ते लोगों कि नहीं चलो पांच लोगों बाहर निकालो दूसरे टीम में बेजो different different measures of reducing cost तुमको ढूंडने पड़ेंगे लेकिन अभी तुमारा objective पता क्या है अभी तुमारा objective cost लीडर बनना नहीं है कि तुम इतना सस्ता बना दोगी कि डिटॉल को भी बहार कर दो market से इतना ज्यादा market capture कर लो अरे वो तो बात ही नहीं कर रहा हूँ अभी मैं अभी तो मैं ये बात कर रहा हूँ कि अभी तो तुम डिटॉल की बराबरी तो करके दिखाओ पिटॉल वाला 80 रुपे में बना रहा हूँ तुम 120 रुपे में बना रहा हूँ पहले उत्ता करके दिखाओ ठीक है उसके लिए तुमको एक खर्चों में discipline लाना पड़ेगा कि इससे ज़्यादा खर्चा नहीं होना चीए ensure करो कि expenditure are with the pre-determined set standard कोई भी period शुरू होने से पहले हम decide करेंगे कि इतने ही खर्च में हमको ये काम करके दिखाना without quality compromise और अगर कहीं पर variation आता है कि हमारा कर्चा ज़्यादा लगा तो उसको note करो, report करो उसके उपर action लो continuous basis पर ठीक है तो ये चार steps हमारे काम करते हैं सर cost control के अंदर सबसे पहले हम लोगों को एक planning करनी पड़ेगी और एक standard set करना पड़ेगा कि इस बार मेरा objective है कि मैं अगले महिने से जो savalon का एक hand wash है न, 80 रुपय में बना के दिखाऊंगा ये हुआ नहीं है, ये मेरी desire है सुनना, ये मेरी desire ये मेरी इच्छा है, अगर मुझे भी market में बने रहना है, तो मुझे भी total की बराबरी में आना पड़ेगा, cost कम करनी पड़ेगी, set standards this is set before initiation of the production मानलो अभी September का महिना चालू हुआ, तो September शुरू होने से पहले ही decide हो जाता है, कि September में, ये हमारा mission है, ये हमारा goal है, this is the desired cost, समझे गया, ये मेरी इच्छा है कि मैं इत्ता कम ले क्या हूँ, उसके बाद जब ये period खतम हो गया, फिर अंत में तुम करते हो actual को measure कि actual में कितना आया, तो मानलो तुमने standard set किया था कि 80 rupees में बनाओगे, और actual में बनके निकला है 90 में, जो 120 में बन रहा था वो 90 में बन रहा है, तो ठीक है कोई बात नहीं, 10 rupees अभी भी महगा बना है, जो मैं सोचा था, उससे 10 rupees महगा बना, लेकिन मैंने फिर भी improvement किया है, मैंने improvement किया है, ठीक है, अच्छा फिर उसका ये कहना है, कि जब तुम actual measure कर रहा हो, उसी तरीके से measure करो, जिस तरीके से तुमने standard set की है, तभी तो comparison कर पाओगे न, अब मान लो तुम ये 80 rupees per unit निकाल रहे हो और यहाँ पर cost बाद में निकाल रहे हो, तुम 900 rupees per liter, या something like this, तो comparable नहीं होगा न, अगर तुमने standard 80 rupees per unit set किया था, तो तुमारे actual calculation भी per unit level पर ही निकालो, तभी तु compare कर पाओगो न, मैं कि बाई, कितना कम हुआ, कितना जादा हुआ, कितना बच गया, something like this, ठीक है, तो performance should be measured in the same manner in which the targets are set, अगला, compare करो दोनों को, सर्ड, दोनों को compare करता हूँ, actual performance को compare किया, standard से, उसके बाद आया deviation, कितना आया deviation, सर्ड, deviation आया 10 rupees per unit अभी भी over costed हो, मतलब तुमने जो सोचा था कि 80 में बनाओगे, उससे 10 rupees अभी भी महंगा बना है, तो उसको note करो, उसको report करो, और appropriate person, उस पर action लेगा, उसकी authority लेगा, something like this, ठीक है, और जब यह सब हो जाता है, उसके बाद action लेना है उसकी उपर, कि अब भाई 10 rupees और महंगा हो, और क्या सुधारू में, और कहां ऐसा area है, जहांपर improve कर जूँ ताकि खर्च कम हो जाए, यह भी देखोंगा, ठीक है सब, तो variance जो आया है, उसको note करके further उसको analyze करोगे कि कारण क्या है भाई, क्यों महंगा पड़ा, material महंगा आया था क्या, worker को ज़्यादा salary पे हो गई, या ज़्यादा worker use हो गए, worker efficiently काम नहीं कर रहे थे, छुट्टी ज़्यादा लेली लोगों ने, क्यों, क्यों, क्यों महंगा पड़ रहा है, reason ढूणो, एक chapter पढ़ेंगे हम लोग, chapter 13, standard costing, उसमें यही सीखना है, कि जब तुमारी planning वाली cost और actual वाली cost के बीच में variance आता है, तो उसकी reason क्या होते हैं, analysis, देखो है, यह उपर के जो काम थे न, यह तो clerk लोग कर लेते हैं, लेकिन analysis वाला काम, एक chartered accountant करता है, एक professional करता है, यह सबसे main काम है, इसलिए, इसके उपर एक dedicated chapter दिया हुआ, ठीक है, और अगर variance को analyze करने के बाद, तुम्हें ऐसा महसूस होता है, कि तुमने standard में ही कुछ गड़बर setting करी थी, तो standard को revise करो, situations को बदलो, जो भी तुमको amendments करने उसको करो, ठीक है, तो यह चार steps जो आपके सामने colorful तरीके से दिख रहे हैं, set standard, measure actual, compare both और analyze action यह आपको करने का है, तो समझे वाले example को लिख लो, sticky notes में आप, detall versus savalon, तो आपको याद आ जाएगा बाई, कि कैसे detall बहुत बढ़ियां इस्तिती में था market में, savalon ने देखा कि detall ने एकदम से price reduce कर दिया, तब savalon को realize हुआ, कि मेरी cost बहुत जादा जा रही है, तो अब मुझे भी उस level तक cost को लेके जाना है, कि मैं detall की बराबरी कर सकूँ, चलो, अब मान लो, अब मान लो, अब मान लो आ चुका है October 2023 का महिना, और इस October 2023 में तुमारा savalon, जो है, और जो तुमारे detall है, दोनों ही बार बराबरी के टकर में चल रहे है, मतलब तुम इस बहुत अच्छे निर्माता हुआ यार, तुमने cost control करके दिखा दी, अब तुम भी 80 रुपे में बना पा रहे हो, और 99 में sell कर रहे हो, detall वाला भी 80 रुपे में बना पा रहा है, और 99 रुपीज में sell कर पा रहा है, पर अभी market share क्या है पता, अभी market share 50% detall के पास है, और अभी market में जितने hand wash बिखते हैं, उसमें further reduce करना, अब मुझे detall को पचाडना है, मुझे मेरा market share 60, 70%, 80%, 90% लेकर जाना है, लेकिन ये तभी संभव होगा, this is possible only and only, when I will do something extraordinary, क्योंकि जितना मैंने अभी किया न, वो तो detall पहले से करके बैठा हुए, तो मस्ची रुपे की cost ले आए साबाश, साबाश मेरे share, लेकिन तुने खास क्या कर दिया इसमें, वो तो detall भी कर रहा था, अगर तुझे detall से आगे निकलना है, कुछ तो extraordinary करना पड़ेगा, तो अगर मैं कोई ऐसे extraordinary steps लेता हूँ, कि market के जो established वाले standards है न, वही break कर दूँ, कुछ एकदम totally नया करके दिखा दूँ, जिससे मेरी cost और reduce हो जाए, तब मजा आएगा न गुरू, तब दिल garden garden होगा, पूरा बाला, तो अब तुम aim कर रहे हो कि इस 80 को और कम करके दिखाते हैं, जब 80 को मैं 75 ये 70 में ले आऊंगा न, तो मैं मेरा detol का जो ये hand wash का price 99 है न, इसको 89 में बेचूँगा, जब मैं 89 में बेचूँगा और quality भी कम करने की बात कर रहे हो, क्या ये easy task होगा, क्या ये एकदम बहुत ही आसान सी चीज होगी, अगर ये बहुत ही आसान सी चीज होती, तो detol अभी तक कपक़ कर लिया होता, जब तुम इतनी मेहनत कर रहे थे और 120 से 80 तक पहुँचने की कोशिश कर रहे थे तो डिटॉल भी तो खाली नहीं बैठा था वो भी तो अपने साइंटिस्ट को रिसर्च करने को बोल रहा था कि कोई ऐसा कैमिकल ढूणो कि हमारा हेंडवाश और सस्ता हो जाए कोई ऐसी मशीन बनाओ कि हम और कम कोस्ट में प्रोड्यूस कर पाएं तुमको भी ऐसे कुछ करना पड़ेगा लेकिन लेट सी भाई कि कौन ये इस चीज़ पर पहले अमल कर पाता है कौन इस चीज़ को पहले ढूंड पाता है कौन कोई ऐसा स्टेप लेता है कि मार्केट ही बदल जाए समझ रहो तो जब कॉस्ट कंट्रोल हो जाती है उसके बाद अगर तुमको फर्दर कॉस्ट घटाना है तो उस अप्रोच को बोलते हैं कॉस्ट रेड़क्शन विच इस वेरी टाफ तो कई बच्चों को न कॉस्ट कंट्रोल और रेड़क्शन के बीच में डिफरेंस ही समझ में नहीं आता उसी को समझाने के लिए मैंने आपर तुमको जो है यह समझाया है अब मैं तुम्हारे सामने एक और केस स्टेडी ले रहा हूँ टेसला कितने बच्चों ने टेसला का नाम सुना हुआ है अगर सुना हुआ है तो जल्दी से बताईए टेसला नाम सुनते ही आपको कौन सा वर्ड आता आपके माइंड में चलो बताओ टेसला के बारे में कुछ बात करऊँगा और कॉसट रिडकशन की आउंसेपको उसकी बात बताऊँगा पहले टेसला समझा देता हूँ उसकी बात कॉस्ट रिडकशन ठीक है चलो लो बाई सबसे पहले अलॉन भाई याद आ गये बैटवनी भी आ गये है गेड़ बनी जी, सुवाग आते हैं आपका हमारे नए यूट्यूब चैनल पर अच्छा सबने सब्सक्राइब तो कर दिया ना भाई इतना तो करी दियो होगे तो बोलने की जुरुत नहीं है लाइक भाई तो पता है मेरे को अच्छा लगेगा तो करेगा इंसान नहीं तो डिसलाइक मारके निकल जाएगा उसमें कौन सी बड़ी बात है इलेक्टरिक वीकल एलॉन चाचा ठीक है तो जिन लोगों ने इलेक्टरिक वीकल बोला भाई I really appreciate you, very good मैं उसी के बारे में बात करना चाहता हूँ आज से 20 साल पहले की बात है, 2003 जब टोयोटा ने एक एलेक्टरिक वीकल लॉन्च किया था बहुत महगा लॉन्च किया था पर मजा नहीं आया था गुरू कुछ कारण उसे, क्या कारण था एक तो बहुत महगा था दूसरा, सर वो चार्ज करने के बाद सिर्फ 100 किलोमेटर चलती थी सर, फिर वापस से चार्ज करना पड़ता है तो दूर तक तुम ड्राइव नहीं कर पाओगे तीसरा सर, वो बैटरी ने सर लंबी नहीं चलती थी बार-बार बदलनी पड़ जाती थी बैटरी खराब हो जाती थी तो क्या करें भाई, क्या करें तो बहुत सारी कंपनी सोचने लगी कि हम भी उलेक्टरिक वीकल बनाएंगे हम भी बनाएंगे सब लोगों ने सोचा कि हम करते हैं लेकिन सबको वही प्राब्लम आ रही थी बोले यार बैटरी तो बहुत महंगी आती है कैसे कर पाएंगे कोई दूसरे चैलेंज बता रहा कोई कह रहा है कि यार इलेक्टरिक गाड़ी में पिक अप नहीं आता यार परफॉमेंस नहीं आता मज़ा नहीं आ रहा यार क्या करें बताओ तब टेसला बोला कि मैं इलेक्टरिक वीकल लाओंगा जैसे टेसला ने बोला इलेक्टरिक वीकल लाओंगा तो बाकी कमणी बोलने लगे अरे हम लोग सौ सालों से गाड़ी बना रहे है यह नया बंदा आए करता इलेक्टरिक वीकल लाओंगा कर ले चल कर ले तू कर ले तू भी ट्राय कर ले चल एदर हम लोग सौ साल से गाड़ीया बना रहे हम बेवकूफ है क्या अगर ऐसा ही कुछ होता तो हम भी कर लेते हैं तो कभी revolution नहीं आता न क्या revolution आया सब सबसे पहले anonymous बोला क्या problem है battery न मैं ऐसी technology बनाऊंगा battery की scientist लोगों को बिठाल दूंगा कि ऐसी battery बनाऊ भाई लंबी चले 400 km गाड़ी चलनी चीए 300 km गाड़ी चलनी चीए तो सस्ती बननी चीए battery कैसे बनेगी चल मैं ही factory खड़ी कर देता हूं battery की लोग गीगा factory बना डाली battery की factory बना डाली ऐसी factory बना डाली जहां पर एकदम कम cost में battery निकल कर आ रही है problem solved तो ठीक है न अभी battery निकल कर आए तो क्या हो गया आज मैं यहां से गाड़ी लेके निकलाओं फिर कहा चार्ज करूँगा उसको वापस घर आके चार्ज करूँगा क्या पेट्रोल डीजल में नहीं बीच में भरवा लेते हैं हम लोग कोई बात नहीं टेसला के charging station ले आता हूं पूरे US में पूरे कैनेडा में charging station खरे कर डाले लो charging station बना डाले अपने ही charging station बनाए उसकी भी technology लेकिया और install कर डाले distribution network डाल दिया पूरा तो क्या हो गया महंगी तो होगी कौन खरीदेगा बहुत महंगी होगी क्यों महंगी होती ही गाड़ियां आप सब लोग showroom से गाड़ी लेते हो नग आप सब लोग showroom से गाड़ी लेते हो सर बिल्कुल showroom से गाड़ी लेते है तुम showroom से गाड़ी लेते हो तो बीच में dealer का commission आ जाता है dealer की cost जुड़ जाती है तो तुमको महंगी पढ़ती ही गाड़ी टेसला ने बोला हम dealer वाला काम ही नहीं करें हम क्या करेंगे हमारी factory से सीधे deliver करेंगे आपके घर में गाड़ी आप online book करो गाड़ी आपको test drive करनी है हम showroom बना के रखेंगे लेकिन dealership नहीं commission बाजी नहीं online book करो सीधे आपके घर में गाड़ी है जाई आप order करो उसके बाद गाड़ी मिले गया यह बढ़िया था गुरू बीच का commission कड़ गया गाड़ी सस्ती हो गई यह थी distribution strategy तो टेसला ने क्या बोला यह हम manufacturing plant से और giga factory से चीजे बेजेंगे यहां से battery बेजेंगे वाँ से गाड़ी बेजेंगे online tesla वाली shop में बंदे order करेंगे और सीधे customer के घर पे सीधे customer के घर पे गाड़ी मिल जाएगे यह तो कुछ-कुछ limited physical store बना लेंगे लेकिन dealership वाला funda नहीं करेंगे dealership लाते तो महंगा हो जाता भाई अभी सब बोलने में बड़ा असान लग रहा पर है बहुत tough लेकिन करके दिखाया तो यह जो मैंने तुमको case study बताई नहीं यह एक ऐसी case study थी जिसने पूरा market हिला दिया तो cost reduction इसी चीज़ पर belief रखता है जो cost reduction के पीछे की approach है न सोचने की वो यही है कि जो current इस्थिती है उसको लेक के तुम give up मत करो तुमको fox wagon वाले ने बोला तुमको suzuki वाले ने बोला तुमको toyota वाले ने बोला कि नहीं हो पाएगा भाई नहीं हो पाएगा क्योंकि हम भी करके देख अरे भाई जो charging का infrastructure नहीं country में लो मैंने infrastructure खड़ा कर दिया अगर मैं भी तुमारे जैसे सोचता रहता कि यह नहीं है वो नहीं है मैं भी जो existing situation से उसी के फंदे में बैठ जाता उसी में फस जाता तो कभी नया कुछ करी नहीं पाता are you getting it are you getting it guys विलकुल सर विलकुल so cost reduction एक और better करने वाली चीज है आप cost reduction और cost control में confuse ना हो क्योंकि cost control तो आपको उस level तक लाता है जिस level तक बाकी लोग already पहुँच गए लेकिन cost reduction आपको उस level तक लेके जाता है जहाँ भी तक कोई नहीं पहुँचा है अब अंग्रे जी बोलने में तो बहुत असान है लेकिन करना वहुट tough है बाई सीधी बात ही है ऐसा इन्होंने क्यों clarify कर दिया पता कि बच्चे क्या बोलते है एक काम करता हूँ पिछली बार 100 गाड़ी बनाई थी ने इस बार 80 गाड़ी बनाऊंगा तो कॉस्ट कम हो जाएगा अरे भाई quantity को कम करके तो कोई भी कॉस्ट कम कर सकता है per unit कॉस्ट को कम करके दिखाओ जैसे सेवलोन वाले भी मानलो ये सोचे होते यार हमको ना पूरे packet बनाने की 2 करोड रुपे की कॉस्ट आरी साल बर की एक काम करते है न 25 परसेंट कम पैकेट बनाएंगे तो देड़ करोड में हमारा काम हो जाएगा अरे भाई इसको थोड़ी cost reduction बोलते है इसको थोड़ी cost reduction बोलते है तो ना तो quality डाउन होनी चाहिए ना तो suitability डाउन होनी चाहिए suitability मतलब वो same चीज जो जिस चीज के लिए suitable थी वो अभी भी suitable रहनी चाहिए इसी को बोलते है real cost reduction कि सब कुछ same रखते हुए अगर तुम कम खर्चे में कोई चीज कर पा रहे हो that is called as cost reduction approach it is a approach of management where it is believed that एक philosophy है वाई है यह philosophy है कि there is always a scope of further reduction of the cost एक समय के बाद आके लोग रुक जाते हैं जैसे savalon वाले तुम manufacturer तुमने क्या बोला अब बढ़ियां भाई detall की बराबरी कर लिया अपने अब बढ़ियां चलेगा business ऐसा नहीं होता भाई business में कल फिर कोई नया market में entry आएगा फिर एक नया player आएगा और वो और कम cost में लाएगा और फिर तुमको सोचना पड़ जाएगा इसलिए तुम कभी भी रुको मत हमेशा यही approach के साथ चलो कि और improve किया जा सकता है और reduce किया जा सकता है कुछ तो किया जा सकता है ठीक है so no cost is termed as lowest and every possibility of cost reduction is explored here फिर आता है value chain analysis each activity within an entity is segmented to analyze and identify value added and non value added activities अभी एक word है value chain analysis मैं आपको समझाता हूँ बहुत काम की चीज़ है भाई यह जो मैंने example दिया ना आपको distribution network वाला tesla का उसका यह example इसी का example है कि आज लोग यह देख रहे थे कि वैर goods को कैसे सस्ता करें goods को कैसे सस्ता करें वो तो है लेकिन तुमको पता ultimately तुमारा goods महंगा क्यों हो जाता है क्योंकि तुम dealers के थूँ बेच रहे थे उसको ऐसा कुछ सोचो ना यार कि dealer को ना बेचना पड़े पल सरी है कैस की बेना काम सेल जाएगा कैस की बेना काम सेल जाएगा कि अगर मैं इसको हटा दू तो quality same maintain करते हुए काम हो जाएगा ऐसे करके वो अपनी सारी activities को classify करता है कि इसमें से कौन सी ऐसी activity है जो वाकई में काम की है कौन सी ऐसी activity जिनको avoid किया जा सकता है जिनको हटाया जा सकता है इसको बोलते है value chain analysis कि कोई भी activity perform हो रही है ना organization में तो क्या वो कुछ value दे रही है या नहीं दे रही है अगर value नहीं दे रही छोड़ो को ठीक है next और last में आता है सर assisting management and decision making तो cost reduction एक ऐसी approach है तो cost reduction तो तुमने समझ लिया अब आखरी objective में आता हूँ मैं तो 5 objective थे पहला objective हमने देखा cost को ascertain करना calculate करना दूसरा हमने देखा कि कैसे selling price determine की जाती कैसे profitability determine की जाती है cost control क्या होता है cost reduction क्या होता है और कैसे अब आखरी point पढ़ूंगा कि कैसे costing जो है management को help करता है decision making देखा भाई costing जो subject है वो information provide करता है आपको कि आपके particular department का कितना करचा रहा है आपके particular object का कितना करचा रहा है product का कितना करचा रहा है इस customer को अगर हम deliver कर रहा है वो customer हमको कितने का पढ़ रहा है something like this तो बहुत सारी valuable information regarding the cost is supplied to the management और जब management कोई भी decision लेता है तो वाकई मैं cost मतलब पैसा लागत न तो उसको तो बहुत importance दी ही जाती है बाकी भी aspect होते हैं लेकिन cost को बहुत ज़्यादा इस्जत दी जाती है तो cost and management accounting by providing the relevant information वो help करता है management को plan करने में implement करने में measure करने में आज for example तुमने कोई नई ब्रांच खोली तुमारे business की तो पिछली वाली ब्रांच से जो तुमने सीखा न वो गलती है तुम अगली ब्रांच में नहीं करोगी उसी तरह अगर तुमने पिछले contracts में कुछ गलतियां करी उसमें यहाँ पर cost जादा लग गई थी तुमने ये गलती कर दी थी तो अगले वाले project में वो गलती नहीं करोगी तो वो information अगर मेरे पास available होगी तभी तो मैं अगली बार और better तरीकी से इंप्लिमेंट कर पाऊंगो अस चीज़ को चलो तो एक robust cost और management accounting system जो होता है वो सिर्फ और सिर्फ internal चीज़े provide नहीं करता external data भी provide करता है मतलब आपको आपका cost management accounting system ऐसा लाना है कि वहाँ जुगाड भी हो सके मतलब कुछ ऐसा तरीका लाओ यार कि हम इंडस्ट्री में क्या best चल रहा है ये भी पता चले आज हम तो कर रहे हैं 120 को 110 ला रहे है पड़ बाद में हमको पता चला रहे है यार बाकी लोग तो 80 रुपे में कर रहे है तो मैं तो बाई गलती कर रहा हूँ इसलिए हमको external चीज़े भी पता होने चीए राइट एवरिवान? तुरू सर फिर से आप सभी लोगों को एक बात बताना चाहता हूँ ये चल रहा है basics और जैसा कि मैंने बोला था स्टार्टिंग में कॉस्टिंग थोड़ा सा painful लग सकता है लेकिन चिंता मत करिए सर eventually आपको मैं इस सब्जेक्ट से प्यार करवा के रहूँगा तो अब जो हमने cost control और cost reduction पढ़ा है न उन दोनों के बीच में difference समझेंगे एक बार मैं फिर से आपको समझाता हूँ cost control versus cost reduction देको बाई आपकी bottle 120 रुपीज की बन रही थी सेवलोन की फिर आपने बोला कि नहीं मेरे को डिटॉल से compete करना है तो आप cost price को लेके आए 80 में बताओ यहां से यहां तक लाना जो है आपका यह cost की controlling कहला है cost control कहला है या cost reduction कहला है बताइए यहां से यहां तक जो आप आ रहे हो that is cost control या cost reduction that is cost control क्योंकि अभी तक तो तुम कहां तक ला पाये हो industry के बरावर ला पाये हो industry के standard तक पहुँच पाये हो अभी तुमने कुछ खास करके थुड़ी दिखाया है जो बाकी नहीं कर पाये थे अब कलको अगर तुम इसको 80 से 74 भी ले आते हो न और detall अभी भी 80 में बैठा हुआ है मतलब जरूर तुमने कुछ ऐसी महनत करी जो कोई और नहीं कर पाया तो वो कहलाएगा cost reduction तो जहां cost control खतम होता है वहां से cost reduction शुरू होता है सर लेकिन ये भी तो reduce करना कहला या minus 40 नहीं न उसको mathematically थोड़ी पढ़ना है बाई उसको logic से समझो जो सब कर पा रहे हैं वो तो तुमको करना ही पढ़ेगा वो तो controlling है तो cost control मतलब होता है नहीं बढ़ने देना मतलब मैं अपनी cost को ऐसी level पे लियाओं कि वो बढ़ेना बाकियों के बराबर लियाओं नहीं बढ़ने देना और reduction का मतलब होता है और कम करना इतना कम करना कि जितना कोई ना कर पाया हो इसमें बहुत मेहनत लगती आसान काम नहीं है बाई के एक्जाम में जोरी question difference between cost control and cost reduction 5-6 बार paper में आचके अभी भी आ सकता कोई बड़ी बात नहीं तो cost control aims at maintaining the cost असी तक रखना market से बाहर नहीं होना तो असी तक रखना पड़ेगा उससे बढ़ने मत देना भाई यह approach है that is controlling control कर रहा हूं और वढ़ना जाए जो standard है कि बाकी लोग असी में है तो मैं भी असी में रहूं उस level तक अपने आपकी सोच रखना that is cost control लेकिन reduction को देखो क्या लिखा हुआ है cost reduction is concerned with reducing the cost it challenges all the standard तो असी में कर रहा है मैं 75 में करके दिखाता हूं चलो और और उसको better करने की कोशिश करूँगा there is always a scope of reduction यह mindset लेकर चलूँगा so दोनों में mindset का अंतर है basic लेकर बताऊं तुमको न दोनों में mindset का difference है cost control seeks to attain lowest possible cost under existing condition भाई वर्तमान परिस्थिती को दिमाग में रखते हुए न यह सबसे कम है मैं यह बोलता हूं वर्तमान परिस्थिती क्या होती भाई परिस्थिती कोई बदल डालो battery ज्यादा charge नहीं हो पाती चलो नहीं technology लाते है battery की अरे electric का infrastructure नहीं कोई बात नहीं मैं ही खड़ा कर देता हूं infrastructure पड़ी revolutionary सोच आईगी न तो cost reduction होगा वर्ना नहीं होगा तो सब कुछ जो अभी current situation से उसको break करना पड़ेगा तो cost reduction जो है वो बोलता है no condition is permanent no condition is permanent हम इसको भी बदल के दिखाएंगे in case of cost control आपका focus है past में अरे तुरे को पता भाई Toyota तो ऐसे ही कर पाया तो अपन भी नहीं कर पाएंगे मान लो जो Tesla के employees होते अगर वो ऐसी चर्चा कर रहे होते अरे यार वो लो तो 100 साल से company चला रहे है वो नहीं कर पाया तो अपन कैसे कर पाएंगे पास्ट के बारे में सोच रहे हो अरे वो छोड़ो भाई कौन कर पाया नहीं कर पाया उनको गोली मारो अपन को देखना अपना अपन क्या कर सकते है future में तो पीछे देखना ही नहीं मुड के भाई अपना focus होना चीए present और future में इस present को और better कैसे बनाऊ में future cost control is a preventive function जैसा कि मैंने बोला preventive मतलब preventive मतलब बढ़ने नहीं देना रोकना रोकना preventive मतलब रोकना मतलब cost को बढ़ने नहीं देना और corrective का मतलब क्या हुआ कि चलो भाई 80 रुपर दो पहुंच के हो उसको और सुधारने की कोशिश कर भाई और find out कर कि तेरी organization में और कौन-कौन सी ऐसी activity है जो non-value added है उसको भी बंद कर और cost को कम करके दिखा that is cost reduction, corrective function cost control end तब हो जाता जब तुमारे target अची हो जाता है, जैसे तुमने target रखाता था न असी तक पहुंचना, तुम पहुंच गए control खतम, अब कोई problem नहीं controlled है तुमारी cost लेकिन cost reduction का कोई visible end नहीं कोई visible end नहीं तो cost controlled जहां खत्म होता है, cost reduction वहाँ से शुरू होता है, और उसका ant कहीं नहीं है, समझे क्या सारे लोग boys and girls ladies and gentlemen, I hope आपको बड़ा मज़ा आया होगा, अब मैं क्या करता हूँ भाई ant के 10-12 minute में फटा फट शुरू से लेकि अभी तक जो हम लोगों ने पढ़ाना उसको quick recap करते हैं और उसके बाद बताईएगा भाई, कि परमानंद की प्राप्ति और संतोष O.P हुआ या नहीं, सर संतोष O.P मतलब, संतोष मतलब satisfaction अगर तुमको पढ़के ऐसा लग रहा हो क्या you are satisfied with what I told you what I delivered you, then you can write संतोष O.P, ठीक है, चलो सर तो हम लोग पढ़ रहे थे सर, introduction and basics of costing, सबसे पहले मैंने आपको बताया कि कोई भी चीज जिसकी cost, मतलब कोई भी चीज अगर तुम खरीद रहे हो, कोई भी चीज बना रहे हो, कोई भी चीज तुम service दे रहे हो तो उसको करने में तुम्हें कितना पैसा लग गया, that is cost, amount of resources given up in providing something costing का मतलब होता उस चीज को calculate करना कि cost, cost तो वो final output है, जो value है वो cost है कुछ ऐसे points बता है, जिसकी वज़े से DMART cost leader बन पाया, तो every organization wants to be cost leader यार, तो क्या आप इस बात को समझ पा रहे हैं कि yes cost and management accounting का system अच्छा होना जरूरी है एक organization, right, next 5 objective हमने cost accounting के पढ़े सब सबसे पहला पढ़ा है, ascertainment of cost कि कैसे cost को ascertain किया जाए, ascertain मतलब calculate करना, तो हम चीजों को इकठा करते हैं, invoices, फिर assign करते हैं, फिर calculate कर लेते, total करके, उस बड़ी चीज नहीं है, फिर हमने देखा कि भाई, cost control system, जो होता, cost accounting system, selling price को determine करने के लिए भी उसका बहुत बड़ा use है, कि cost accounting system होगा तभी तुम पता कर पाऊगे कि तुम्हारा product कितने रुपए में बना है, और जब पता कर पाऊगे कितने रुपए में बना है तभी तो पता कर पाऊगे कि कितने में बेचना है similarly profitability के लिए भी, similarly negotiations करने के लिए भी बहुत काम की चीज़ हैं, बिलकुल सर, फिर आतने हैं सर, cost control में, cost control के अंदर हमने देखा सर, कि कैसे हम basic level तक, जहां पर बाकी लोग तो पहुँच चुके हैं, वहां तक अपनी cost को नीचे लेके आना, controlling में रखना, control मतलब standards के साफ से उपर नहीं बढ़ने देना, that is controlling, तो जिसके अंदर आप standard set करते हो, फिर actual measure करते हो, फिर दोनों को compare करते हो, अगर gap मिला, तो उस gap के बारे में सोचते हो, कि क्या reason हो सकते हो, और उस पर improvement करने की कोशिश करते हो, action लेते हो, और reduction तो सर, अलग चीज हो गई, जब cost controlling तुमारी हो गई, अब तुम अच्छा तुमारा काम चल रहा है, बढ़ियां, अब तुम और better होना चाहते हो, अब तुम market के leader बनना चाहते हो, अब तुम cost leader बनना चाहते हो, तो तुमको कुछ innovative करना पड़ेगा, तुमको है, वो management को planning में, implement करने में, measure करने में, control करने में, evaluate करने में, help करेंगी, लेकिन, यह सिर्फ theory पढ़ने से काम नहीं चलेगा, जब पूरे subject को पढ़ लोगे न, तब तुम actually समझ पाओगी कि कैसे, ऐसी कौन-कौन से information से, जैसे for example, एक छोटा सा example देता हूँ, marginal costing करके chapter है, उस marginal costing chapter में बता, तुम यह पढ़ते हो, कि अगर तुमारी factory में सिर्फ 20,000 kg material बचा हुआ है, और तुमारे तीन product हैं, तो कौन सा product तुम पहले बनाओगे, और कौन सा product कितना बनाओगे, जाकि तुमको maximum फाइदा हो, यह calculations भी हम सीखेंगे, कि मानलो product कितना जादा है, कितना कम बनाओ, कि मेरे लिए इस फाइदेमंद रहे, इस तरीके से हम management को help करते हैं, तो हमारे जो end के तीन chapter हैं, marginal standard and budget, यह management वाले chapters हैं, और starting के chapter हैं, हमारे material costing, labor costing, उसके बाद overheads etc, यह assertainment के chapter हैं, और जो beach के chapters हैं, वह industry specific हैं, कि service costing में कैसे करना होता है, process based industries में कैसे costing करनी होती है, इस तरीके से, बहुत मज़ाएगा, amazing, amazing, amazing subject है, बहुत ही ज्यादा मज़ादार subject है, और last में मैंने आपको एक ऐसा VIP question दिखाया, जो बहुत बार paper में पूचा जा चुका है, cost control versus cost reduction, ठीक है जी, अब हमारे पास 9 minute बचे हैं, और अब इस 9 minute में, मैं आप लोगों के सवाल ले सकता हूँ, कोई problem की बात नहीं है, अगर आपकी दिमाग में भी doubt है, batch से related, particularly overall विश्वास batch से related हो, या particular मेरे subject से related हो, या फिर उस number पर आप खुद भी call कर सकते हो, या फिर google form की link, description में, उस google form की link को बस भर दो, तो आपको callback आ जाएगा, callback का form है वो, चीक है, बिल्कुल यार, आदर्श भाई, नवंबर 2023 वालों के लिए one shot revision बहुत जल्दी announcement लेके आने वाला हों में, और टोटल बिटा 15 chapters है, हमारे पास मंजीत, चाउदा practical chapters और एक थोरी वाला, प्रकर, very good यार, अजीद भाई, very good, लुशिफर, देव व्यास, एप कब आएगा, बस यार, एक दो दिन में आ जाएगा, एप की system requirement भी आ चुकी है, I think कल पर सो तक में, एप हम launch कर देंगे, और, अ जब तक वो सारी चीज़े clear हो रही था, 101 में जाके, विश्वास बैजबाए कर लो, और एक महीने तब तो classes लेते रहो, तब तक तो sort out होई जाएगा, मुझे पूरा भरोसा है भाई, पापी पे कुछ noting करना है, करना है, आज नहीं, जब practical questions करेंगे ने, तब ज्यादा main काम सर्विस कॉस्टिंग यस करवाऊंगा, अगर कोई यह पूछ रहा कि सर, आपने सर्विस कॉस्टिंग पहले भी करवा रखा, यूट्यूब में तो फिर से करवाऊगे, अब तो batch में करवाऊंगा, यूट्यूब में नी, batch में करवाऊंगा, ठीक है, आर्ट is everything, देख तो स फोकस करो, और eventually आपका refund refund सब आ जाएगा, ठीक है, चलो, लाइव और recorded दोनों मिलेगा, आपको लाइव वन ग्यू रहेगा, और recorded आपके पास दो बार और पूरा batch देख सकते, जैसे मानलो मेरा batch है, 160 hours का, तो 480 hours का तुमको watch time मिलेगा, कि जैसे तुमने लाइव देख लिय पूरा, फिर एक बार 160 hours देख लो, फिर एक बार 160 hours, तो व्यूस का मतलब यह नहीं होता कि बंच चालू किया और व्यूस हो गया, वैसा व्यूस नहीं होता भाई, व्यूस का मतलब है total watch time, ठीक है, चलो, बेटा, बोध ग्रूप में हम लोग जो है 27,000 without book और 30,000 with book दे रहे ह इनको genuinely problem में, जिनके पैसे फसे हूँ, ठीक है, चलो, हाँ बेटा, निपुन भाई, बिल्कुल, बिल्कुल निपुन जी, निपुन जी आप भी अपना experience बता दीजिए कि November 23 का batch कैसा रहा था और आपको मजा आया था है नहीं, ना जी, चलो, Art is everything, देख तो सकते हो, लेकिन देरा few changes, तो मैं recommend तो यही करूँगा कि live कर लो, लेकिन फिर भी अगर तुम्हें देखना है, तो बाद में amendment जो है January में, थोड़ा सा देखना पड़ेगा तुमको, बाकी कोई problem नहीं है, कर सकते हो, यह time table है बाई, कल भी आपकी classes होंगी, जै और क्या हम improve कर सकते हैं, यह भी बताईएगा, तो कल वापस से, कल तो मैं नहीं मिलूँगा, कल Saturday है न, कल आपको M.V. Sir मिलेंगे, मैं वापस Monday को मिलूँगा आपको, तो मेरे days है, Monday, Wednesday, Friday, और M.V. Sir Tuesday, Thursday, Saturday, और कि टैम्टेबल तो मैंने आपको बताई दिया था, जैना जी, प्रणव मतलब मैं कॉस्टिंग 530-730 सेम टाइम मैं तीन दिन हफ्ते में और तीन दिन M.V. Sir हफ्ते में, मैं मंडे, Wednesday, Friday, और M.V. Sir Tuesday, Thursday, Saturday, ठीक जी, चलो, नई, पॉस करने से watch time count नहीं होता, बैट, actual मैं watch करने से count होता, मैं तुमको यह बता रहा हूँ, जो भी हम दे रहे न, कोई restriction नहीं है, तुम उसको use भी नहीं कर पाओगे, तुम जबर जस्ती का न, वो क्या है, तुम्हारा ऐसा mind में perception बन गए, इसलिए तुम load ले रहे हो, actually ऐसा है नहीं, industry में हर जगे जाके देख लो तुम, 1.5 या 1.8 दिये जाते हैं, हम तो 3 views दे रहे हैं, तो चिंता म ले रहे हैं, उनको ये समझाओ भाई, कि देखो, initiation तो हो गया, refunds का, तो हो जाएंगे refunds, अभी पढ़ने में ध्यान दे सारे लोग, तो links को maximum लोगों तक महुचाएं, ठीक है जी, पर अगर आपको session अच्छा लगा हो, तो आप feedback जो है, दूसरों को भी दे, पर मुझे भी ultimate CA की website दिखा देता हूं, तो आपको simply क्या करना है, ultimate CA.com पर जाना है, वैसे ultimate CA का telegram channel और ultimate CA का instagram channel, facebook, सब कुछ description पर डला हुआ है, यहना तो जो भी social media आप use करते हो, जाके join करना है, जैसे यह देखो, आप आप आए, ठीक है, यह देखो, group 2 combo, 101 वाला, फिर group 1 combo, group 1 combo, जिसको शौर ही है भाई की लेना है, वो तुरंत ले लो या, कोई दिक्कत नहीं, और यहां से आप से core select कर सकते है, foundation, intermediate, फिर उसमें जाके subject का भी filter मार सकते है, जैसे यह combo हो गए, माल लो तुमको individual subject का लेना है, तो subject में जाके यह cost select कर लो, देखो cost क्या जाएंगे, यह देखो, ब volume increase करना है कल से, ठीक है भाई, volume increase कर दूँगा, कोई दिक्कत नहीं, और शुभंतिवारी जी, थोड़ा सा आप बाकी लोगों से बात करिए, आपको पता चल जाएगा, मैं यहां पर तुन ही बता सकता कुछ भी, लेकिन चीज़ें आगे बढ़ने लगी है, है न, fine sir, आप अपना help line का जो भी तरीका होता है, वहाँ से raise करिए, आपको भी फटफट पता चल जाएगा वो चीज़ें, तो चली भाई, thank you so much everyone, और अब जो है, sign off करने का समय आ चुका है, और भी beautiful beautiful example कर में लेने वाला हूं आपके लिए, slides आपके इंतजार कर रहे ही, I hope आज भी जो examples आपने लिए, उससे आपका general knowledge भी बढ़ा होगा, और साथ में आपको जो है, संतो शोपी भी हुआ होगा, ठीक है जी, bye bye, check care, and see you all, मिलते हैं मंडे को साड़े पांच बजे, check care guys